हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई तो कर ही रहे होंगे। कर रहे हैं ना? अगर हाँ तो फटाफट जल्दी से आ जाइए और ज्यादा से ज्यादा क्लास को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज हम शुरू करेंगे अपना नया चैप्टर। तो बच्चों फटाफट आ जाओ, जल्दी जल्दी जल्दी। तो मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा ग्यारहवीं में आप सभी बच्चों का स्वागत करती हूँ। रासायनिक बंधन, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। अपन जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं उस चैप्टर का नाम क्या है राजा? उस चैप्टर का नाम है क्या? रासायनिक बंध और आणविक संरचना, है ना? आणविक, आणविक संरचना, ठीक बात है, बिल्कुल जी बिल्कुल। जरा ध्यान दो, सभी बच्चे ध्यान देंगे कि रासायनिक बंध और आणविक संरचना में क्या, जब भी कोई तत्व, आप सब तत्वों के बारे में जानते हैं, हाइड्रोजन है, कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, यस हाँ या ना जल्दी बताओ, सभी बच्चे जानते हैं ना, तत्व हैं। अब ये तत्व जब आपस में मिलते हैं तो जैसे कि अपने पास बन गया सी एच फोर, वही बन गया एन एच थ्री, वही बन गया एच टू ओ। जब ये इस तरह के मॉलिक्यूल्स बन जाते हैं तो इनके बनने के समय क्या होता है, क्या तत्व आपस में कैसे बंध बनाते हैं, इनके मध्य कौन से बंध होते हैं। जैसे यदि कार्बन और हाइड्रोजन के मध्य बात करूं बंध की तो कैसा होगा, हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बाद बीच के बात करूं तो वो बंध कैसा होगा। तो बताया गया कि बंध हमेशा सहसंयोजक ही होते हैं, या यूं कह दूं कि बंध रासायनिक ही होते हैं। रासायनिक इसलिए होते हैं क्योंकि जब कोई भी एटम आपस में जुड़ता है तो जुड़ करके जो नया उत्पाद बनाता है उसके करैक्टर बिल्कुल क्या होते हैं, भिन्न होते हैं। जो पहले था उससे अब नया बनने वाले जो यौगिक होंगे, जो उत्पाद होंगे, उनके करैक्टर क्या होंगे बेटा, हमेशा अलग होंगे। तो गुणधर्म बदल गए। जैसे ही प्रारंभिक अवस्था और अंतिम अवस्था में परिवर्तन हो जाता है, गुणों में परिवर्तन हो जाता है, वहां शब्द आ जाता है रासायनिक। और वो परिवर्तन कैसे आया? जब दो तत्व आपस में जुड़े किस बंध से? रासायनिक बंध से। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। अब बात आती है कि जब आप बंध बात कर रहे हैं तो बंध में होता क्या है? बंध शब्द का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन।
अपनी भाषा में बात करूं तो ठीक है, जहां पर इलेक्ट्रॉन आपस में मिले वहीं पर क्या बन गया, बंध बन गया। जैसे अपन मैं नॉर्मल बात करना चाहूं तो जैसे कि दो व्यक्ति हैं, दो दोस्त हैं, उनके बीच में दोस्ती है, तो वो दोस्ती कब गहरी होती है, वो पक्के दोस्त कब बनते हैं, जब उनके मध्य कुछ चीजों का लेन देन होना शुरू हो जाता है। ऐसे तो हम मुंह बोले कई फ्रेंड बना लेते हैं, तू भी मेरा दोस्त है तू भी, लेकिन वो दोस्त जो आपस में एक दूसरे घर आते जाते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, वो सब क्या हैं, वो पक्के दोस्त हैं, वो गहरे मित्र हैं, राइट। वैसे ही यहाँ पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन लिखे तो बहुत सारे हैं, लेकिन उनमें से ही पक्का बंध कौन सा होगा, जब इलेक्ट्रॉनों का साझा होगा। रासायनिक बंध को दूसरा नाम देंगे सहसंयोजक बंध। कौन सा बंध? सहसंयोजक बंध। अब सहसंयोजक बंध जो आप पढ़ेंगे वो बंध कई प्रकार के हो सकते हैं, जरा ध्यान दो। जब इलेक्ट्रॉन आपस में साझा होगा तो बंध बनेगा और वो बंध हो जाएगा सहसंयोजक, ठीक है। अब सहसंयोजक बंध में आयनिक बंध भी हो सकता है, ध्रुवीय बंध भी हो सकता है, हाइड्रोजन बंध भी हो सकता है, धात्विक बंध भी हो सकता है। आयनिक, आणविक, धात्विक कई प्रकार के बंध हो सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो साझा कर ही रहे हैं। लेकिन जब साझे के दौरान इलेक्ट्रॉन एक परमाणु की तरफ हो जाता है, यानी कि मैं यूं कहूं, आप समझेंगे बात को, जैसे अपने पास हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है, दोनों ने इलेक्ट्रॉन का साझा किया, दो इलेक्ट्रॉन है, एक इसका है एक इसका है, लेकिन ये दोनों इलेक्ट्रॉन यदि ऑक्सीजन के पास स्थित है, है तो दोनों का, तो है तो दोनों इलेक्ट्रॉन साझा के, लेकिन इस तरफ दिखाई दे रहे हैं, ये इस तरफ शिफ्ट हो जाते हैं बेटे, तो उसे हम लोग सहसंयोजक बंध को आयनिक बंध कह देते हैं या रासायनिक बंध को आयनिक बंध कह देते हैं। और वहीं पर ये दोनों इलेक्ट्रॉन यदि मध्य में स्थित हों तो उन्हें अपन सहसंयोजक बंध कह देते हैं। लेकिन ये प्रवृत्ति हमेशा कैसी होती है, रासायनिक बंध की होती है। बात समझ में आई? ये एक बेसिक था जो आपको बताना था, क्योंकि जब तक ये चीजें पता नहीं होगी तब तक आगे बढ़ने का कोई अर्थ नहीं है। क्लियर? बात समझ में आ गई राजा? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके डन। तो सबसे पहले परिभाषा देखेंगे आप। वह बल जो एक अणु में विभिन्न परमाणुओं को बांधे रखता है, जैसे कार्बन और हाइड्रोजन में कार्बन हाइड्रोजन को आपस में बांधे रखकर सी एच फोर बना सकता है, सी एच थ्री बना सकता है, एच और ऑक्सीजन जुड़ करके एच टू ओ बना सकता है। ये सब बंध है रासायनिक बंध। बंधों के नाम अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली एक बात नाम कहूं तो वो रासायनिक बंध होगा। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। अब चलते हैं आगे। अब आता है अष्टक नियम। अष्टक नियम क्या होता है?
जब कोई भी परमाणु, जब कोई भी परमाणु आपस में जुड़ते हैं तो वो अणु बनाते हैं या यौगिक बनाते हैं। पर जब वो यौगिक बना रहे हैं तो हमें क्या पता कि वो कितना कितना साझा करेगा, कितने कितने इलेक्ट्रॉन को आपस में साथ में रखेगा। तो कहा गया कि कोई भी परमाणु है, कोई भी परमाणु है, उन परमाणुओं के बाहरी इलेक्ट्रॉन को हमेशा चेक कर लिया करो। और बाहर कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? आठ। बाहरी कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? आठ। हमेशा ध्यान रखो कि जब भी कोई भी परमाणु आपस में जुड़ रहे हैं तो प्रत्येक के बाहर आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, जिसमें से हाइड्रोजन अपवाद है बेटा। क्या है हाइड्रोजन? अपवाद है। हाइड्रोजन को मत काउंट करो क्योंकि वो द्विलक पूरा करता है, बाह्यतम कक्ष में आठ संभव नहीं है। बाकी सभी तत्वों में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए राजा? आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अगर आठ इलेक्ट्रॉन से ज्यादा है तो भी साझा करेगा, कम है तो भी साझा करेगा। ठीक है, अब साझे का मतलब लेना देना हो जाता है, राइट। पर प्रत्येक तत्व जो है अपने क्या करता है, अपने बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन पूरा करने के लिए दूसरे तत्व के साथ संयोग करता है। तो आठ तत्वों का, आठ इलेक्ट्रॉनों का पूरा होना ही क्या कहलाता है? अष्टक कहलाता है। और इस प्रकार बनने वाले यौगिक जो होते हैं वो अधिक स्थायी होते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। तो कहते हैं ना कि विभिन्न तत्वों के परमाणु अपने अष्टक यानी कि बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन को पूरा करके उत्कृष्ट गैस यानी स्थायी विन्यास प्राप्त कर लेते हैं और इसे ही रासायनिक संयोजन में भाग ले लेते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई। तो आगे देखो, जब इसमें अष्टक पूरा करने की बात आई तो बाहरी कक्ष की बात आई। इस बाहरी कक्ष को अपन क्या कहते हैं? संयोजकता कोश या संयोजकता कक्ष। और इसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉन को क्या कहते हैं? संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहते हैं। बाहरी कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन्स को क्या कहा जाता है? संयोजकता इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस को। देखो देखो, सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉन जो रासायनिक संयोजन में भाग लेते हैं वही हमेशा क्या कहलाते हैं? हमेशा संयोजकता कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन संयोजी इलेक्ट्रॉन, और वही हमेशा क्या करते हैं बेटे? वही हमेशा रासायनिक बंध बनाने में भाग लेते हैं। आज के बाद यदि कोई भी आपको कहे कि कार्बन हाइड्रोजन के बीच में जो बंध बना है वो कैसा बंध है, तो आप कुछ नहीं तो इतना जरूर बोल देना कि एक रासायनिक बंध है। फिर आपको कोई पूछे कि ये बंध कैसा बना, तो आप कहना इलेक्ट्रॉन के सांझे से बना। फिर आपसे कोई पूछे कि ये इलेक्ट्रॉन कौन से सांझे कर रहे हैं, तो उन्हें कहना कि ये सह संयोजक, ये संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन या बाहरी कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन जो हैं वो ही संयोग कर रहे हैं।
अब वो पूछेंगे क्यों कर रहे हैं, तो कर, कहना कि अपना स्थायित्व बनाने के लिए। तो वो पूछेंगे स्थायित्व बनाने के लिए क्यों, तो बोलना अगर स्थायी इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे तो बाह्यतम कक्ष के कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे जो अपना अष्टक पूरा कर लेते हैं और अक्रिय गैस की भांति कार्य करते हैं। शायद बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर भी हो गई होगी। चीजें थ्योरी में है लेकिन मैं फिर भी प्रैक्टिकली करने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपको चीजें समझ में आ जाए। ओके बेटा, चलूं आगे। वेरी गुड, जल्दी से फटाफट यस मैम लिख दें, जल्दी जल्दी जल्दी। चलते हैं आगे बेटे। अब आता है अगला, रासायनिक जब बंध बन रहा है तो उसमें कोसेल द्वारा बताए गए तथ्य कौन से हैं। यानी कि कोई भी परमाणु जब आपस में दूसरे परमाणु से जुड़ता है तो कोसेल लुइस नामक एक वैज्ञानिक आया था, उसने बताया था कि बंध कैसे बनते हैं। तो कुछ तथ्य उन्होंने प्रदर्शित किए, जिसमें से पहला है क्या, पहला तथ्य है कि आवर्त सारणी में अत्यधिक इलेक्ट्रोनेगेटिव हेलोजन और अत्यधिक इलेक्ट्रोपॉजिटिव क्षार धातुओं को उत्कृष्ट गैसों द्वारा अलग किया जाता है। ये क्या कह रहा है कि आवर्त सारणी में इलेक्ट्रोनेगेटिव तत्व, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव जानते हैं ना आप सब, मैंने थर्ड चैप्टर में बताया है ना बेटा, क्या होता है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने वाला, यानी जिसके ऊपर ऋणायन चार्ज हो। इलेक्ट्रोपॉजिटिव यानी धातुएं, जितनी भी धातुएं उन सब पर कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव। तो ये क्या करते हैं, ये इनसे इलेक्ट्रॉन लेते हैं तो इसकी वजह से इन पर माइनस, ये इनको देते हैं इसलिए इन पर प्लस। धनवान लोग धन का क्या करते हैं, दान करते हैं। बात समझ में आ गई राजा? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके चलो आगे, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आगे चलते हैं। दूसरा पॉइंट ये कह रहे हैं कि आपके पास में दूसरा पॉइंट क्या आया भाई, दूसरा पॉइंट ये कह रहा है कि हेलोजन और क्षार धातुओं के द्वारा आयन और धनायन का निर्माण क्रमशः इलेक्ट्रॉन के लाभ और इलेक्ट्रॉन के नुकसान से होता है। क्या कह रहे हैं कि किसी भी धातु के ऊपर प्लस चार्ज और किसी अधातु पर माइनस चार्ज का मतलब होता है इसने इलेक्ट्रॉन दान किया है और इसने इलेक्ट्रॉन ग्रहण किया है। ग्रहण किया है तो लाभ हुआ है और इलेक्ट्रॉन दान किया है तो नुकसान हुआ है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। समझ में आ गई बात? क्लियर हो गया टॉपिक कि बंध बनाते समय संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेंगे जो मोर इलेक्ट्रो नेगेटिव होंगे या इलेक्ट्रो पॉजिटिव होंगे। सेकंड, जब तत्व इलेक्ट्रॉनों का लेना देना कर रहे होते हैं तो एक के पास इलेक्ट्रॉन की वृद्धि हो जाती है और वहीं दूसरे के पास में इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है और इस प्रकार क्या हो जाता है, बंध बनने की तैयारी शुरू हो जाती है। बात समझ में आ गई? तो चलते हैं आगे। अब ये क्या कह रहा है दूसरा पॉइंट आपका, अगला पॉइंट कह रहा है आपका कि कोई भी ऋणायन और धनायन अगर आप बात करें तो दोनों आयन उत्तम गैस विन्यास, उत्तम यानी उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त कर लेते हैं। धनात्मक और ऋणात्मक आयन स्थिर आकर्षण द्वारा स्थिर हो जाते हैं। उदाहरण के लिए जैसे आपके समक्ष सोडियम रखा गया है, सोडियम धातु है, धातुएं हमेशा क्या करती है राजा, हमेशा इलेक्ट्रॉन का दान करती है। इलेक्ट्रॉन का क्या करती है, दान करती है। जब ये इलेक्ट्रॉन का दान कर रही है तो सोडियम पर प्लस चार्ज आ गया और एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, प्लस वन तो एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो गया। वहीं पर आप देखेंगे यहाँ नियॉन के बाद में थ्री एस वन है, एक इलेक्ट्रॉन देने के बाद में नियॉन, और नियॉन क्या है, उत्कृष्ट गैस है। क्लियर जी? बिल्कुल। वहीं पर क्लोरीन की बात करूं तो क्लोरीन ने वही इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया है, वही इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लिया है और Cl माइनस बना लिया है। और वहीं पर नियॉन के आगे क्या आ गया है, अक्रिय गैस कौन सी, ऑर्गन आ चुकी है। तो दोनों ने ही क्या कर लिया, एक ने देख करके अक्रिय गैस का विन्यास लिया तो एक ने ग्रहण करके। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके डन। अब चलते हैं आगे, रासायनिक संयोजन के तरीके, यानी रासायनिक संयोजन कब कब पॉसिबल है, कौन कौन से तत्वों में हो सकता है। गुण तो पता चल गए, एक तो उनके पास में इलेक्ट्रॉन लेने देने के लिए होना चाहिए, ठीक बात है। जब वो आपस में ले दे रहे हैं तो उनके ऊपर धनात्मक और ऋणात्मक चार्ज आ जाता है और वो आपस में बंध बना करके उत्क्रिय उत्कृष्ट गैस का विन्यास प्राप्त कर लेते हैं और वो अधिक स्थायी हो जाते हैं। यहाँ तक तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है, सबको बात समझ में भी आ गई है। अब आप जब बंध बना रहे हैं तो किन बातों का ध्यान रखना है, तो कहा कि इलेक्ट्रॉन का जब स्थानांतरण हो रहा होता है तो एक परमाणु दूसरे के साथ अधिक इलेक्ट्रॉनों का स्थानांतरण से बनने वाले रासायनिक बंध को इलेक्ट्रोवेलेंट बंध या आयनिक बंध कहा जाता है। क्या कह रहे हैं, जब जैसे कि Na और Cl है, इनके बीच में जो बंध बन रहा है वो बंध इलेक्ट्रॉनों के लेने देने से ही तो हो रहा है। इसने इलेक्ट्रॉन दिए और इसने ले लिए, तो लेने देने से जो बंध बन रहा है सेपरेट हो गया है, इसने दिया है और इसने लिया है, साझा नहीं है, यहाँ पर साझेदारी नहीं है। इसलिए कहा गया कि यहाँ पर क्या हो रहा है, इस बंध को क्या कहते हैं, आयनिक बंध कहते हैं। कौन सा बंध कहते हैं बेटा, आयनिक। इस रासायनिक बंध को आयनिक बंध कहते हैं। रासायनिक शब्द का पता चल गया कि पहले जो तत्व के गुण थे वो बदल जाते हैं, गुणों के बदलने को ही हम क्या कहते हैं, रासायनिक, और बंध बना रहे हैं तो रासायनिक बंध। अब रासायनिक बंध को आयनिक क्यों कहा, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर एक तत्व जो है वो इलेक्ट्रॉन देता है और दूसरा तत्व जो है वो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, ग्रहण करता है। इनमें साझेदारी नहीं है, इसीलिए ये आयनिक बंध है। और सेकंड थिंग, लेने देने की वजह से इन तत्वों पर प्लस और माइनस चार्ज आ जाता है, चार्ज यानी कि आवेश आ जाता है, उसकी वजह से इन्हें आयनिक बंध कहा जाता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 देखें क्लियर, फटाफट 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 आ जाओ बेटे। सेकंड पॉइंट कहता है कि इलेक्ट्रॉनों के बंटवारे से, यानी इलेक्ट्रॉनों का एक दूसरे को देने की वजह से क्या होता है, एक या दो परमाणुओं के बीच इलेक्ट्रॉनों के बराबर बंटवारे से जो बंधन बनता है उसे सहसंयोजक बंध कहा जाता है। यानी कि अगर सोडियम इलेक्ट्रॉन दे रहा है, क्लोरीन ले रहा है, है ना, तो यहाँ पर साझेदारी नहीं है। जब साझेदारी होती है तब सहसंयोजक होता है। मैं एग्जांपल दे रही हूँ, ध्यान करो। जैसे सोडियम के बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, जरा ध्यान करो। पहले सभी बच्चे मेरी इस तरफ ध्यान देंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। फटाफट सभी बच्चे ध्यान देंगे। जैसे बेटा एक तो अपने पास है NaCl और एक अपने पास है CH4, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसको भी अष्टक पूरा करना है और इसको भी अष्टक पूरा करना है, ठीक है, ठीक बात है। आ जाइए, अब देखो सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है 11 और Cl का होता है 17। One S two, two S two, two P six, three S one, ठीक है। बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? सोडियम के बाह्यतम कक्ष में एक ही इलेक्ट्रॉन है, होने कितने चाहिए? 8, नहीं है। क्लोरीन, अब क्लोरीन के पास चलते हैं। क्लोरीन के पास कितने हैं? One S two, two S two, two P six, three S two, three P five. कितने हैं बाह्यतम कक्ष में? 5 और 2 7, सही बात है। तो लिख दिए यहाँ पर क्या, 2 2 4 2 6 और 1 7। अब यहाँ पर चलो डॉट बना दो ताकि तुम्हें क्लियर हो जाए। अब ये इसको देगा तो अपना अष्टक पूरा करेगा, पर इसके बाह्यतम कक्ष में क्या हो गया, 0। इससे बाहर ये तो कक्ष हट जाएगा क्योंकि वो खाली हो चुका है, हाँ या ना। तो देखा कि ये इसको एक इलेक्ट्रॉन देता है तो यहाँ साझेदारी नहीं है, यहाँ ये सेपरेटली इसको दे रहा है और ये ले रहा है। तो यहाँ पर जो बंध है वो कौन सा बंध है, आयनिक बंध है, राइट। और वहीं पर कार्बन के बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, 4 इलेक्ट्रॉन है। अब हाइड्रोजन 1 सही बात है, इसने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन दिया, फिर दूसरे हाइड्रोजन ने भी एक इलेक्ट्रॉन दिया, फिर तीसरे ने भी एक इलेक्ट्रॉन दिया, फिर चौथे ने भी एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, ठीक है। इसका द्विलक पूरा, ठीक है, छोड़ो, हमें तो कार्बन की बात करनी है। जरा कार्बन के आठ पूरे हो गए क्या? हाँ या ना, बिल्कुल हो गए। कार्बन के पास चार थे, चार के साथ साझा किया, तो अब जो बंध इनके बीच बनेगा उसे हम क्या कहते हैं, सहसंयोजक बंध। अब ये आयनिक बंध नहीं है, क्यों नहीं है? क्योंकि इसके ऊपर प्लस चार्ज नहीं आ रहा है, माइनस चार्ज भी नहीं आ रहा। लेकिन जब यहाँ पर बात करूं तो इसने एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो यहाँ प्लस और यहाँ पर क्या आ गया, माइनस। तो ये हो गया आयनिक और ये हो गया बेटा क्या, सहसंयोजक बंध हो जाता है। बात समझ में आ गई, बात क्लियर भी हो गई होगी। चलूं आगे, जल्दी से उतारेंगे फटाफट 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 बेटा, जल्दी उतारो। डन, चलिए जी आगे। अब आता है अगला समन्वय बंधन। जब इलेक्ट्रॉनों को एक परमाणु द्वारा योगदान किया जाता है और दोनों के साझा किया जाता है तो मूल बंधन या समन्वय बंधन के रूप में जस्ट लाइक सहसंयोजक बंध, आपस में समन्वय करके कि तू मुझे एक दे दे, मैं भी तेरे को एक दे देता हूँ, दोनों का अष्टक पूरा हो जाएगा और अपना समन्वय बंध बना लेंगे। ओके, चले आगे। अगर यस तो फटाफट लिख दो यस मैम। बेटा आप लोग बातें बहुत करते हैं, पता है मैंने देखा है कई बच्चे बहुत कुछ भी बातें कर रहे हैं, पता ही नहीं है। यहाँ मैं पढ़ा रही हूँ पर आपका तो ध्यान जो है वो पता नहीं किसकी ओर जा रहा है, सोना मोना तुम्हारे जो भी मिलने के लिए आए हैं और उन्हें आप जानते तक नहीं है, फिर भी आप उनसे बातें कर रहे हैं। तो जिनसे जान पहचान नहीं उनसे बातें करके क्यों समय को गंवाना। समय बहुत कीमती है, अगर इसकी कदर नहीं की तो एक दिन ये भी आपकी कदर नहीं करेगा। ओके, तो फटाफट जल्दी से जो मैं पढ़ा रही हूँ वो इंटरेस्टिंग टॉपिक है, पढ़ना शुरू करो। चलें आ जाइए, अब चलते हैं आगे। अगला टॉपिक आ गया आयनिक या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। आयनिक बंध क्या होता है? तो कहा गया कि आयनिक या इलेक्ट्रोवेलेंट बंध एक परमाणु से दूसरे परमाणु में इलेक्ट्रॉनों के पूर्ण स्थानांतरण से बनता है। सामान्यतः इसका निर्माण धातुओं और अधातुओं के बीच होता है। सही है, NaCl। यह स्थिर वैद्युत आकर्षण बल के विपरीत, जो विपरीत आवेश वाले आयनों के मध्य होता है, एक पर प्लस और एक पर माइनस, बता चुकी हूँ। जो यौगिक आयनिक या विद्युत संयोजी बंध बनाते हैं उन्हें विद्युत संयोजी यौगिक कहते हैं। जैसे NaCl एक विद्युत संयोजी यौगिक है। NaCl का निर्माण नीचे दिए गए इस प्रकार होता है। अभी मैंने बताया था, अब ये बता रहा है आपको, मैंने पहले ही समझा दी थी ये बात ताकि आपको क्लियर हो जाए। फटाफट उतारेंगे जल्दी से ताकि बात क्लियर हो जाए। जल्दी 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 राजा, फटाफट फटाफट रीडिंग करो, बात समझ में आ गई तो जल्दी से देखें।
क्लियर है ना? सोडियम दो आठ और एक, फिर दो आठ और सात, ये इसके एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, इसको दे देगा, तो यहाँ क्या आ जाएगा दो आठ और यहाँ दो आठ आठ, दोनों का अष्टक पूरा है बाह्यतम कक्ष में, बिल्कुल। तो यहाँ पर क्या हो गया, प्लस माइनस आ गया, तो बंध क्या हो गया, आयनिक बंध हो जाता है। चलूं आगे, बिल्कुल जी बिल्कुल, आइए चलते हैं आगे। अब आता है सोडियम आयन ने नियॉन का विन्यास प्राप्त किया, जबकि Cl ने ऑर्गन का प्रतिनिधित्व करता है। तत्व नहीं बदलेगा, केवल उसके करेक्टर किसके जैसे हो जाएंगे, अक्रिय गैस के जैसे। क्यों? क्योंकि उसका अष्टक पूरा हो जाएगा, तो क्या होगा, तो वो स्थायी हो जाता है। ठीक है, ओके डन। चलते हैं आगे। मैग्नीशियम और ऑक्सीजन से मैग्नीशियम ऑक्साइड का निर्माण, जरा ध्यान देंगे कि किस प्रकार आयनिक बंध बन रहे हैं। मैग्नीशियम बाह्यतम कक्ष में दो आठ और दो है बेटा, बिल्कुल सही बात है, क्लियर है। अब यहाँ पर ऑक्सीजन के पास बाह्यतम कक्ष में छह है, अगर ये दो ले ले तो यहाँ पर भी आठ और यहाँ तो आठ है ही, तो दो आठ दो आठ, दोनों के मध्य क्या हो गया, कौन सा बंध बन गया, आयनिक बंध। कौन सा बंध बेटा, आयनिक बंध। क्यों बेटा? क्योंकि इन्होंने इलेक्ट्रॉन आपस में लेन देन कर लिया है, एक ने दिए हैं दूसरे ने लिए हैं, साझा नहीं था, एक ने पूरा दिया। साझेदारी कब होती है? जब आधा आधा, जब पार्टनरशिप कब होती है? जब दो पार्टनर आधा पैसा वो लगा रहा है आधा पैसा वो लगा रहा है, उसकी वजह से वो काम हो रहा है। जबकि यहाँ पर फोर्सफुली क्या हो रहा है, एक ले रहा है दूसरा दे रहा है, तब वो आयनिक बंध हो जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? ये पार्ट भले ही सह संयोजक का हो लेकिन बोला आयनिक जाता है। चलूं बेटा आगे? ओके डन, आ जाइए जी आ जाइए। अब चलते हैं आगे। इलेक्ट्रोवैलेंस यानी संयोजकता कोश में इलेक्ट्रॉन की बात करें तो ये किस तरह से बात करता है, ये कहते हैं कि इलेक्ट्रोवैलेंसी एक आयनिक बंधन या इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड के निर्माण के दौरान खोए या प्राप्त किए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। वैलेंसी यानी कि संयोजकता, इलेक्ट्रोवैलेंसी यानी इलेक्ट्रॉन की संयोजकता क्या होती है? किसी भी बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन जो उपस्थित हैं वो तत्व इलेक्ट्रॉन अष्टक पूरा करने के लिए या तो इलेक्ट्रॉन दान करता है या लेता है। जब वो लेना देना कर रहा है तो उस समय वही उसकी क्या कहलाती है, वैलेंसी कहलाती है। या फिर यूं भी कह सकते हैं किसी भी दो परमाणु का परस्पर बंध बनाने की क्षमता जितनी होती है वही उसकी संयोजकता होती है। या फिर ऐसा भी कहा जा सकता है कि किसी भी बाह्यतम कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या ही उसकी संयोजकता कहलाती है। परिवार समझ में आई? यस और नो? फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। आइए जी, आयनिक बंध के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारक। पहला, आयनीकरण एंथैल्पी। आयनीकरण एंथैल्पी सब जानते हैं, फटाफट कमेंट में लिखो आयनीकरण एंथैल्पी क्या होती है, जल्दी बताओ जल्दी। आयनीकरण एंथैल्पी क्या होता है? किसी भी मॉलिक्यूल को आयनित करने के लिए आवश्यक क्या ऊष्मा या ऊर्जा आयनीकरण एंथैल्पी कहलाती है। हम जानते हैं किसी तत्व की आयनीकरण एंथैल्पी पृथक गैसीय परमाणु के बाह्यतम कोश से इलेक्ट्रॉनों को हटाकर धनायन में बदलने के लिए आवश्यक ऊर्जा। इलेक्ट्रॉन क्या कर रहे हैं? बाह्यतम कोश से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा क्या कहलाती है? आयनीकरण एंथैल्पी कहलाती है। इसीलिए आयनीकरण एंथैल्पी जितनी कम, धनायन का निर्माण उतना ही आसानी से होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अपने पास सोडियम है, ठीक है, सोडियम के बाह्यतम कक्ष में एक ही इलेक्ट्रॉन है, ये आसानी से दान कर देगा, हाँ या ना, क्योंकि इसके पास दो, आठ और एक ही तो है। जैसे ही इसने एक दान किया तो अष्टक पूरा हो जाएगा। वहीं यदि मैं क्लोरीन की बात करूं तो क्या क्लोरीन के बाह्यतम कक्ष से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होगा? नहीं, यहाँ पर ये एक इलेक्ट्रॉन नहीं देगा, इलेक्ट्रॉन का दान नहीं करेगा। इसकी ऊर्जा क्या होगी? ज्यादा। इसकी ऊर्जा क्या होगी? कम। हाँ या ना, बात समझ में आ गई होगी, क्योंकि ये जो है वो इलेक्ट्रॉन आसानी से दे देगा, तो ऊर्जा क्या चाहिए इसको? फटाफट थोड़ी सी ऊर्जा ग्रहण की और इलेक्ट्रॉन दान कर दिया। लेकिन ये इतनी ऊर्जा चाहिए, इसको ग्रहण करेगा, बहुत ऊर्जा ग्रहण करेगा, तब जाके इलेक्ट्रॉन दान करेगा। पहली कंडीशन तो दान ही नहीं करेगा, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन लेके स्थायी होना चाहता है। क्लियर बात बेटा, बात समझ में आ गई होगी, सबको क्लियर हो गया तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी लिख दो, जल्दी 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 आ जाओ जी। अगला कह रहा है जैसे सोडियम आयन, देखो अभी मैंने कहा ना 496 किलो जूल है, वही मैग्नीशियम के मामले में ये 743 है। इसीलिए सोडियम के लिए धनात्मक आयन का निर्माण मैग्नीशियम की तुलना में आसान हो जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछता है Na प्लस आसानी से बनता है या Mg प्लस, तो हमेशा कहो Na प्लस, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन देकर अपना अष्टक पूरा करता है। अपना अष्टक पूरा करने की वजह से ये फटाफट इलेक्ट्रॉन दान कर देगा, लेकिन ये अपनी स्थिति जो स्थायी है उसको भंग करना नहीं चाहेगा, इसलिए इसको अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके डन, चलते हैं आगे। इसीलिए निष्कर्ष निकलता है कि आयनीकरण एंथैल्पी जितनी कम होती है उसके आयनिक बंध बनने की संभावना उतनी ही अधिक होती है। हाँ या ना? सोडियम की कम है ना तो फटाफट आयनित हो जाएगा, पर मैग्नीशियम फटाफट आयनित नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अपनी स्थायी जो अवस्था है उसमें भंग नहीं डालना चाहता है, वो अस्थायी कभी नहीं होना चाहता है। चलें, ओके डन, आ जाइए जी आगे। अब ये कह रहे हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, किसी भी परमाणु के बाह्यतम कक्ष में बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन जब जोड़ा जा रहा है तो उस समय ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। तो इलेक्ट्रॉन जब जोड़ा जा रहा है तो उत्सर्जित ऊर्जा क्या कहलाती है? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। केवल प्रथम इलेक्ट्रॉन के लिए ही है ये, बाकी क्या होता है, बाकी सब में तो इलेक्ट्रॉन, यहाँ तो ऊर्जा उत्सर्जित हो रही है, बाकी सब में अगर दूसरा इलेक्ट्रॉन, तीसरा इलेक्ट्रॉन आप अगर जोड़ रहे हैं, अगर आप जोड़ रहे हैं तो क्या होगा, हमेशा ऊर्जा क्या होगी, आपको देनी पड़ती है। इसीलिए केवल अपन किसकी बात करते हैं, फर्स्ट इलेक्ट्रॉन की ही बात करते हैं, ताकि हमें बात समझ में आ जाए। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई कि इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है? इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन जब जोड़ा जाता है तो ऊर्जा का जितना उत्सर्जन होता है वही इलेक्ट्रॉन बंधुता ऊर्जा या इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कहलाती है। क्लियर? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलूं आगे, आ जाइए जी, आ जाइए। उतार लिया होगा आपने। ओके, आइए जी आइए। ऊर्जा के रूप में परिभाषित किया जाता है पृथक गैसीय परमाणु या आयन बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन लेता है। ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन लब्धि एंथैल्पी जितनी अधिक, ऋणायन का निर्माण उतना ही आसान होता है। ये क्या कह रहा है, ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन लब्धि एंथैल्पी जितनी अधिक, माइनस में ऊर्जा का मान जितना अधिक होता है, ऊर्जा का मान जितना अधिक होता है, इसका मतलब माइनस में है ना ऊर्जा, तो इसका मतलब ऊर्जा एक्चुअल में कम है, राइट। तो ये जितनी कम होगी, माइनस चार्ज उतना ही ज्यादा एग्जिस्ट करता है। ध्यान करो कि किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन जब जोड़ रहे हैं तो ऊर्जा क्या हो रही है, कम हो रही है, ऊर्जा का उत्सर्जन हो रहा है, तो वहां पर क्या होगा, हमेशा आसानी से इलेक्ट्रॉन जुड़ेगा। वहीं पर आप इलेक्ट्रॉन भी जोड़ रहे हैं, ऊर्जा भी दे रहे हैं, इसका मतलब यहाँ इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का जो मान है वो ज्यादा है, इसलिए आसानी से जुड़ नहीं रहा है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट जल्दी से बता दीजिए यस मैम। आ रही है समझ में? हाँ, कुछ बच्चों को तो आ रही है क्योंकि वो पढ़ रहे हैं, ध्यान लगा रहे हैं। बाकी बच्चे बातों में, अरे बाद में बात कर लेना बेटा, अभी इधर दो। अभी मैं आपसे पूछूं ना तो भी आपको याद नहीं होगा। इलेक्ट्रॉन बंधुता, आयनीकरण ऊर्जा, ये सब मैंने पढ़ाया है ना, बताओ यस और नो फटाफट, बताया कि नहीं बताया? जल्दी कमेंट में लिखो यस मैम।
उदाहरण के लिए हेलोजन में उच्च इलेक्ट्रॉन बंधुता होती है, इसीलिए हेलोजन में ऋणायन का निर्माण बहुत आसानी से हो जाता है। यानी कि ऊर्जा का उत्सर्जन जब अपन कर रहे होते हैं तो वो ऋणात्मक मान में ज्यादा आती है, तो आसानी से वो ऋणायन बना लेते हैं, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन हमेशा क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। अच्छा बताओ क्यों करते हैं हेलोजन्स इलेक्ट्रॉन को आकर्षित क्यों करते हैं, क्या गुण है उनके अंदर, जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट। देखो क्लोरीन का ये तो एग्जाम्पल है, तो हमें पता भी है, तो ज्यादा कोई दिक्कत है नहीं। माइनस फोर्टी थ्री एट आ गया ना, ये देखो माइनस में आ रहा है ना, इसका मतलब ये इतनी ऊर्जा का क्या कर रहा है, उत्सर्जन कर रहा है। क्लियर, बात समझ में आ गई? जल्दी जल्दी बता दो फटाफट फटाफट फटाफट, कोई दिक्कत नहीं, जल्दी से बता दो। चलूं आगे? ओके डन, आ जाओ जी आगे। जालक ऊर्जा क्या होती है? एक मोल आयनित यौगिक को अलग अलग विपरीत आवेशित आयनों में अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा के रूप में परिभाषित किया जाता है। यानी कि जालक ऊर्जा किसे कहते हैं? आयनिक यौगिक की जालक ऊर्जा निम्न कारकों पर निर्भर करती है। जालक ऊर्जा किसे कहते हैं? आयनिक यौगिक को अलग अलग विपरीत आवेशित आयनों में अलग करने के लिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल NaCl है, ठीक है। अब ये क्या होते हैं, ये जब आयनित फॉर्म में हो जाते हैं Na प्लस और Cl माइनस, इनको अलग-अलग रखने के लिए, किसी मॉलिक्यूल में उपस्थित आयनों को अलग-अलग रखने के लिए आवश्यक ऊर्जा जालक ऊर्जा होती है। जितनी ज्यादा, ये कह रहा है ना, आवेशित आयनों में अलग-अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा के रूप में परिभाषित किया गया है, वो जालक ऊर्जा होती है। अगर वहीं पर वो आयनित जो हैं वो एक साथ जुड़े रहेंगे, एक मोल आयनों को अलग करके ही रखो तब तो सही है। अब जालक ऊर्जा जितनी ज्यादा होगी विलयता उतनी ही कम होती है, राइट। आपने आयनों को अलग रखा, जुड़ने ही नहीं दिया किसी के साथ, तो वहां पर विलयता होगी नहीं। तो जालक ऊर्जा जितनी ज्यादा विलयता उतनी ही कम, विलयता जितनी ज्यादा जालक ऊर्जा उतनी ही कम होती है। क्लियर? तो अब ये क्या कह रहे हैं, आयनों का आकार किस पर निर्भर करती है जालक ऊर्जा, जल्दी बताओ। आयनों के आकार पर। अब आयनों के आकार की बात करूं तो जितना छोटा जालक ऊर्जा उतनी ही अधिक, हाँ या ना, क्योंकि वो आसानी से अलग रहेगा नहीं, वो तो जुड़ना चाहेगा, छोटा आकार है तो वो किसी न किसी के साथ जुड़ेगा, लेकिन हम उसे जुड़ना दे नहीं पा रहे हैं, तो वहां पर ऊर्जा क्या होगी, अधिक होगी। आयनों पर आवेश परिणामी जितना अधिक होगा अंतर आयनिक आकर्षण बल भी उतना ही अधिक होगा, और इसीलिए जालक ऊर्जा भी अधिक होती है, कोई दिक्कत नहीं है। अंतराणवीय आकर्षण बल जितना ज्यादा होगा उन्हें अलग-अलग रखने के लिए उतनी ही ज्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो वही अलग-अलग किसी आयनित यौगिक में आयनों को अलग-अलग रखने के लिए आवश्यक ऊर्जा जालक ऊर्जा कहलाती है। जालक ऊर्जा जितनी ज्यादा विलयता उतनी ही कम, विलयता जितनी ज्यादा जालक ऊर्जा उतनी ही कम होती है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, जल्दी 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 चलते हैं आगे। अब आता है आयनिक यौगिक जब बन जाते हैं तो उनके लक्षण कौन-कौन से हैं। पहला, भौतिक अवस्था। वे यह आमतौर पर क्रिस्टलीय ठोस के रूप में मौजूद हैं, जिन्हें क्रिस्टल जाल के रूप में जाना जाता है। आयनिक यौगिक अन्य गैसीय अणुओं की तरह एकल अणु के रूप में मौजूद नहीं होते हैं। ये हमेशा H two N two O two C L two आदि के रूप में क्या नहीं होते हैं, एकल अणुओं के रूप में मौजूद नहीं होते। ये क्या होते हैं, हमेशा एक ग्रुप में होते हैं, जैसे NaCl है, H2O है, CuSO4 है, ये सब आयनित यौगिक हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई। आप कह रहे हैं गलनांक क्वथनांक जो है इनका उच्च होता है, क्यों? क्योंकि इनके मध्य प्रबल आकर्षण बल पाया जाता है। ऋणायन धनायन के मध्य जो होता है वो क्या होता है बेटे, वह प्रबल आकर्षण बल पाया जाता है, जिसकी वजह से इनके गलनांक क्वथनांक क्या हो जाते हैं, उच्च हो जाते हैं। वहीं पर घुलनशीलता की बात करूं तो ध्रुवीय विलायक, ये ध्रुवीय है। ध्रुवीय क्यों है? क्योंकि इनके ऊपर प्लस माइनस चार्ज है। अगर ध्रुवीय विलायक है तो घुलेंगे और अध्रुवीय में घुलते नहीं है। बेंजीन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, इनके साथ इनकी विलयता जो होती है बेटे क्या होती है, हमेशा कम होती है। बात समझ में आ गई तो जल्दी से लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 फटाफट फटाफट फटाफट। अब चलते हैं आगे। आयनिक यौगिकों की चालकता के तो ये विद्युत के तो क्या होते हैं, हमेशा सुचालक होते हैं, लेकिन पिघली हुई अवस्था में पानी में आदि क्या करते हैं, संचालन करते हैं। कहता है कि ठोस अवस्था में तो कुचालक होंगे, लेकिन द्रवीय अवस्था में हमेशा क्या होते हैं, विद्युत के चालक होते हैं। कैसे, कैसे मालूम चला? तो अपने पास NaCl नमक है, ठीक है। अगर आप नमक को देखेंगे तो नमक को आप रख दो और उसमें धारा का प्रवाह करो, संभव नहीं है। वहीं पर यदि नमक का पानी हुआ, नमक का पानी लिया, तो अब क्या होगा, वो पानी में धारा का यदि आप प्रवाह करते हैं तो विद्युत धारा का प्रवाह होता है। बात समझ में आई? तो ठोस अवस्था में कुचालक है, पर द्रवीय अवस्था में क्या होते हैं बेटा? द्रवीय अवस्था में ये धारा का प्रवाह करते हैं। चलूं आगे आगे देखो आयनिक अभिक्रिया। आयनिक अभिक्रिय यौगिक विलयन में आयन उत्पन्न करते हैं और विपरीत आवेश वाले आयनों के साथ बहुत तेजी से क्रिया करते हैं। उदाहरण के लिए NaCl plus AgNO3 plus minus plus minus AgCl और NaNO3, यानी कि यदि आयनित है और दूसरा वाला भी यौगिक आयनित है तो उनके साथ तुरंत क्या करेंगे, अपने आयनों में विभक्त होकर क्या कर देंगे, तुरंत इसके साथ घुल जाएंगे। यानी यहाँ पर जालक ऊर्जा क्या होगी, कम, और विलायकन ऊर्जा क्या होगी, ज्यादा होती है। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 बेटे जल्दी। चलें, ओके जी डन, चलते हैं आगे। अब आता है सहसंयोजक बंध। आयनिक बंध समझ में आया, जब एक देता है दूसरा लेता है, लेकिन साझे में क्या होता है, दोनों ही एक दूसरे को क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन देते हैं, आपस में साझेदारी करते हैं, पार्टनरशिप करते हैं, राइट। और उसके बाद में स्थायी होते हैं, तो उसे अपन सहसंयोजक बंध, तो इसे सबसे पहले लुईस नामक वैज्ञानिक ने बताया, तो उसे अपन लुईस संरचना के नाम से भी जानते हैं। क्लियर बेटा? ओके डन। तो सबसे पहले देखो ये क्या कह रहा है, जब बंधन में दो या दो से अधिक परमाणुओं के बीच में इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तो सहसंयोजक बंध कहा जाता है। सहसंयोजक बंध करने वाले परमाणु समान हो तो ही सहसंयोजक बंध होगा, यानी कि इनकी जो विद्युत ऋणता है वो लगभग बराबर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कार्बन है क्लोरीन है तो इनमें कभी भी सहसंयोजक बंध नहीं होगा। कार्बन कार्बन के बीच में हो सकता है, कार्बन हाइड्रोजन के बीच में हो सकता है, पर कार्बन फ्लोरीन के बीच नहीं हो सकता, कार्बन ऑक्सीजन के बीच कभी भी सहसंयोजक बंध नहीं हो सकता। बताओ क्यों? क्योंकि इनके मध्य इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आ जाती है, विद्युत ऋणता आ जाती है, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित कर लेते हैं और वो साझेदारी नहीं रहती है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। चलें आगे, आइए जी देखो आपके सामने स्क्रीन पर कुछ एग्जाम्पल लिखे गए हैं बेटा। ये एग्जाम्पल क्या बता रहे हैं, ये कह रहे हैं कि हाइड्रोजन और दूसरा भी हाइड्रोजन है, दोनों ने एक एक इलेक्ट्रॉन है बाह्यतम कक्ष में, तो बाह्यतम कक्ष में दोनों ने इलेक्ट्रॉन का साझा किया और क्या बन गया, दोनों के बीच में बंध बन गया। दो इलेक्ट्रॉन साझा कर रहे हैं, एकल बंध बन गया। यस और नो जल्दी बताओ, हाँ या ना जल्दी। तो ये हो गया क्या, इन दोनों के मध्य जो बंध है वो क्या हो गया, सहसंयोजक बंध। हाँ या ना जल्दी बताओ, सहसंयोजक बंध। वहीं पर ऑक्सीजन की बात करूं तो समान है इन दोनों की विद्युत ऋणता, और दोनों में समान होने की वजह से बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? छह छह। लेकिन साझा करेंगे तो आठ आठ, यानी दो इलेक्ट्रॉन का साझा ये करेगा, दो का ये करेगा। देखो ये कर रहा, चार इलेक्ट्रॉन का साझा कितने बंध बन गए? दो बंध। और ये क्या कहलाते हैं? सहसंयोजक बंध कहलाते हैं। पहली बात, सहसंयोजक बंध बनने की शर्त क्या है? कि दोनों की विद्युत ऋणताएं समान हो, दोनों के मध्य आयनों का सेपरेशन ना हो, तभी जाके क्या हो सकता है, सहसंयोजक बंध बनेगा। सेकंड, जब साझेदारी हो तो बराबर हो, एक कम एक ज्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी जाके वो बंध सहसंयोजक बंध कहलाते हैं। क्लियर? ओके डन। आ जाइए, अब चलते हैं आगे। एच टू ओ सामने नजर आ रहा है, हाइड्रोजन इनके पास में, तो अब ये इसके साथ साझा करेगा, ये भी इसके साथ साझा करेगा। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, देखो मॉलिक्यूल को ऐसे अरेंज करो, देखो ये दो दो चार और एक इधर एक इधर, ये बन गया, ये बन गया और ये बन गया, हो गया, बन गया अष्टक। दोनों का देखो इसका अष्टक पूरा है और इसका द्विलक पूरा है, तो क्या बन गया, सहसंयोजक बंध। वही एन एच थ्री आपके सामने नजर आ रहा है। अब सी एच फोर का, एन एच थ्री का आप, अच्छा एन एच थ्री का तो बना दिया, सी एच फोर का, एस ओ टू का बच्चों आप खुद बनाएंगे। अभी नोट करो और इनका बना के दिखाना। नेक्स्ट क्लास में जब मैं आऊं तो मुझे बताना कि यस मैम हमने बना लिया है। प्रॉमिस करो यस मैम, जल्दी लिखो फटाफट, कमेंट में लिखो यस मैम हम करेंगे, जल्दी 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 बताओ फटाफट। ओके चलें आगे। तो जी बिल्कुल ये जो हो गया क्लियर आपका। अब आता है कि जो लुईस संरचनाएं हैं मॉलिक्यूल की, उनको अपन कैसे प्रदर्शित कर सकते हैं। तो डॉट संरचना भी कहते हैं लुईस संरचना को, लुईस डॉट संरचना भी कहा जाता है। इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं हमेशा, किसी भी परमाणु के बाह्यतम कोश के यानी बाह्यतम कोश संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं। उसके बाद में इलेक्ट्रॉन जुड़ना और धनायन का अर्थ है कि एक इलेक्ट्रॉन का हटना, इसके विपरीत किए जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की कुल संख्या देता है। यानी प्रत्येक आयन बनता है तब या तो वो इलेक्ट्रॉन देगा या फिर इलेक्ट्रॉन लेगा, पर दोनों के बीच में साझा होगा और वो लुईस संरचना व्यक्त होगी। संयोजित परमाणु के रासायनिक प्रतीकों को जानना, एकल बंध के लिए इलेक्ट्रॉनों को साझे के जोड़ने के बाद में शेष इलेक्ट्रॉन या तो एकाधिक बंधन या अकेले जोड़े जाने के रूप में कर सकते हैं। ध्यान रहे कि प्रत्येक परमाणु का अष्टक क्या होना चाहिए, पूर्ण होना चाहिए। ये बात तो हमें पता है, मैंने पहले भी बात की हुई है, मैंने बताया हुआ है कि अपन किस प्रकार से क्या करेंगे। लुईस संरचना जैसे बनाई थी ना, वहां डॉट डॉट करके ही वैसे ही देखो ये सामने आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही है।
तो साइनाइड की लुईस संरचना में देखो बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन को दिखा दिया है, जल्दी देख सकते हैं आप सभी, सही है। और यहाँ पर इसको इस तरह से व्यक्त कर सकते हैं। दूसरा ये रहा, हाँ या ना, जल्दी बताओ। देखें NO2 का बन गई, बिल्कुल, SO4 की बन गई, बिल्कुल, ये क्लियर है, ये भी क्लियर है। बात समझ में आ गई तो फटाफट फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ताकि बात क्लियर हो जाए, मुझे भी पता चल जाए कि मेरे बच्चों को समझ में आ रहा है। वैसे मैंने ये बता दी है आपको, लेकिन बिंदु द्वारा बाह्यतम कक्ष के इलेक्ट्रॉन को व्यक्त करना ही क्या कहलाता है, लुईस बिंदु संरचना या डॉट संरचना कहलाती है। औपचारिक आवेश यानी फॉर्मल आवेश क्या होता है? फॉर्मल आवेश का मतलब क्या है राजा? फॉर्मल आवेश क्या होता है? हमेशा ध्यान रखो, कोई भी मॉलिक्यूल है, जैसे O3 है, H2O है, H2SO4 है, HNO3 है, इन सब मॉलिक्यूल्स में जो प्रत्येक एटम होता है, जो एटम होता है वो एटम जो है पर एटम, पर एटम, पर एटम के ऊपर चार्ज कौन सा है, राइट? यानी कि हाइड्रोजन पर, ऑक्सीजन पर चार्ज कितना है, इस मॉलिक्यूल में उपस्थित एटम पर चार्ज कैसे ज्ञात करें? तो सबसे पहले एक फॉर्मल, एक आवेश की बात की गई जिसे अपन फॉर्मल आवेश कह सकते हैं, और जिसके द्वारा किसी भी यौगिक, किसी भी यौगिक में उपस्थित, उपस्थित प्रत्येक, प्रत्येक परमाणु पर, परमाणु पर आवेश ज्ञात जब किया जाता है, आवेश ज्ञात करना ही क्या कहलाता है, फॉर्मल आवेश कहलाता है। बात समझ में आ गई होगी, सभी बच्चों को आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। यानी प्रत्येक एटम पर चार्ज कितना होगा इसके बारे में चर्चा जहां की जाती है उसे फॉर्मल आवेश कहते हैं। ओके, फटाफट जल्दी से क्लास को लाइक कर दो जल्दी से और लिख दो यस मैम, थम्स अप भेज दो कि मैडम समझ में आ गया। ओके, चलूं आगे, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलते हैं अब इसकी परिभाषा की ओर। ये कहते हैं बहुपरमाणुक आयनों में शुद्ध आवेश समग्र रूप से आयन पर लगने वाले आवेश होते हैं, न कि किसी विशेष परमाणु द्वारा। हालांकि चार्ज को अलग-अलग परमाणुओं या आयनों को सौंपा जा सकता है, इन्हें औपचारिक आवेश आरोप नहीं आवेश कहा जाता है। <clears throat> क्या कहा जाता है? औपचारिक आवेश कहा जाता है। इसे विभिन्न प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं।
इसका फॉर्मूला क्या होगा? देखो फॉर्मल आवेश ज्ञात करने के लिए बेटा आपने को क्या याद करना होता है, सबसे पहले आपके पास फॉर एग्जांपल जैसे H2O है, राइट। अब अपने पास जैसे एक नंबर पे ये है, दो नंबर पर ये है और तीन नंबर पे ये है। तो इस एटम जो फ्री एटम है, इस प्रत्येक एटम जो पहला आपने एक नंबर लिया तो इस एटम के केंद्रीय परमाणु, इस एटम के संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन, संयोग किसके बेटा, संयोजकता, संयोजकता मतलब बाहरी कक्ष, ठीक है, बाहरी कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन, ओके, उनकी संख्या बताओ, ठीक है। दूसरा फिर माइनस लगाओ, उसके बाद में क्या लिखो, इसी एटम के ऊपर लोन पेयर कितने हैं वो लिखो, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, यानी अगर लोन पेयर ये एक लोन पेयर तो कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो होंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है, हाँ या ना, जल्दी बता दो फटाफट, जल्दी बोलो जल्दी, हाँ या ना, राइट, सही बात है, ये क्लियर हो गई, ये बात भी क्लियर हो गई। फिर एक बटा दो लिखकर क्या लिख देना है कि यही एटम कितने अपने इलेक्ट्रॉन देकर के बंध बना रहा है, यानी बंध में कितने इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, यानी total number of bonding shared electron. Clear, बात समझ में आ गई बेटे, बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी से बता दो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। क्लियर बेटा, ओके डन। अब चलते हैं आगे, इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे आपके सामने ओजोन दिया गया है, इसकी स्ट्रक्चर बताई गई है, क्या बेटे इसकी स्ट्रक्चर बताई गई है, ओ इधर ऑक्सीजन इधर ऑक्सीजन, राइट। अब जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे, अपन ने यहाँ पर लोन पेयर लगे हुए हैं, यहाँ पर लोन पेयर लगे हुए हैं, यहाँ भी लोन पेयर लगे हुए हैं, राइट, यहाँ भी लोन पेयर लगे हुए हैं, ठीक है। ये एक नंबर है, ये दो नंबर है, ये तीन नंबर है। अब आ जाओ, अब ये क्या कह रहा है, अब ये कह रहा है कि आपको इसके ऊपर फॉर्मल आवेश निकालना है, इस पर भी निकालना है, इस पर भी निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, एक नंबर पर फॉर्मल आवेश निकालो। ये रहा फॉर्मल आवेश। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि इसके बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन बताओ सबसे पहले। तो संयोजकता कोश में कितने इलेक्ट्रॉन है, इसके सभी ऑक्सीजन के कितने हैं, तो अपन लिखते हैं ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास one S two, two S two, two P four, right. बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन बेटे, छह, ठीक बात है, क्लियर है बात। तो यहाँ क्या लिख दिया, सिक्स, ठीक है, लिख दिया छह। अब माइनस यहाँ कितना, दो, दो कहाँ से आए, आपके पास लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एक और दो, दो ही तो है, दो लिख दिए। अब चलते हैं आगे, माइनस एक बटा दो, कितने इलेक्ट्रॉन बंध में भाग ले रहे हैं, दो, दो चार, दो छह, प्लस वन। क्लियर? आ जाओ। अब ऑक्सीजन का आप निकालो, कैसे निकालोगे सेकंड ऑक्सीजन का? जल्दी बताओ, जल्दी। छह, सही है। चार, दो और दो, चार, सही है। और एक बटा दो, चार, चार कहाँ से आए? दो और दो, दो दूनी चार, यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन, एक बंद में दो ही तो इलेक्ट्रॉन होते हैं, बिल्कुल। चले, ओके, क्लियर। अब आता है थर्ड ऑक्सीजन। थर्ड ऑक्सीजन में कितने हैं टोटल? बाह्यतम कक्षा में छह ही होंगे। फिर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन कितने हैं? दो, दो, चार और दो, छह, छह, एक बटा दो, दो इलेक्ट्रॉन कहाँ है? बंद में कितने इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं? दो। <clears throat> क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम। क्लियर? अब एक बार बताओ एच टू ओ का करके बताओ, जल्दी बताओ, सभी बच्चे करेंगे फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी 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 से सभी बच्चे करेंगे। ओके, करेंगे। H two H N H three का भी करो, ठीक है, ओके चलें जी, ओके आ जाइए फटाफट, आ जाइए फटाफट फटाफट फटाफट, चलते हैं आगे। अब ये इस तरह की स्ट्रक्चर नजर आ रही है फॉर्मल आवेश के बाद कि एक ऑक्सीजन जो है उस पर प्लस चार्ज है, एक पर माइनस चार्ज है और एक क्या है, उदासीन होता है। जनरली अपन क्या लिखते हैं, इस तरह से लिख देते हैं, इसमें कोई आवेश ही नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है, आवेश है पर हमें पता नहीं है। लेकिन अब हमें पता है क्योंकि हम जानते हैं कि हमने क्या ज्ञात कर लिया है, औपचारिक आवेश ज्ञात कर लिया है, ठीक है, यानी फॉर्मल आवेश हमने ज्ञात कर लिया है, जिससे हम प्रत्येक एटम पर आवेश ज्ञात करने में सक्षम हैं। यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म आएगा, it's a very very important. Okay चले आ जाइए, चलते हैं आगे। अब आता है ऑक्टेट नियम, ठीक है। ऑक्टेट नियम जो है उसकी कमियां क्या है। ऑक्टेट नियम जो है आपने बताया कि प्रत्येक परमाणु के बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, ठीक बात है, लेकिन नहीं है ना। अगर नहीं है तो क्या वो स्थायी नहीं है? क्या है? अगर ऑक्टेट पूरा नहीं भी है तो स्थायी तो है, लेकिन वो नियम की पालना नहीं कर रहा है, राइट। तो ये कह रहा है, सबसे पहले देखो क्या कह रहा है कि केंद्रीय परमाणु का आधार अधूरा क्या ऑक्टेट, केंद्रीय परमाणु का अधूरा ऑक्टेट होना। तो केंद्रीय परमाणु का अधूरा ऑक्टेट कहाँ हो रहा है? कुछ सहसंयोजक यौगिकों में केंद्रीय परमाणु में अधूरे ऑक्टेट होते हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल अपने पास क्या है, <clears throat> बेरिलियम है, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? इसके पास में दो और दो चार, दो और दो चार, ठीक है। तो दो और दो चार इलेक्ट्रॉन है, जबकि इसमें हाइड्रोजन का तो ऑक्टेट पूरा हो रहा है, लेकिन बेरिलियम का ऑक्टेट कितना हो रहा है? बेरिलियम का ऑक्टेट पूरा नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है ना, नहीं हो रहा है। जरा ध्यान दो, जरा ध्यान दो सभी बच्चे कि यहाँ पर अगर आप हाइड्रोजन की बात करें तो दो इलेक्ट्रॉन पूरा है, लेकिन यहाँ पर बेरिलियम में चार ही इलेक्ट्रॉन होने कितने चाहिए? आठ। ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, तो ये नियम का पालन नहीं कर रहा है। वहीं बेरिलियम की बात करूं तो बेरिलियम के पास में कितने? छह। क्लोरीन के पास में दो, दो चार, दो छः, दो आठ। क्लोरीन तो पूरा ऑक्टेट कर रहा है, ये क्लोरीन भी पूरा ऑक्टेट कर रहा है, लेकिन क्या बेरिलियम जो बोरॉन है वो पूरा कर रहा है? नहीं, उसका ऑक्टेट पूरा नहीं है, क्योंकि उसके बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन है राजा? उसके बाह्यतम कक्ष में छह ही इलेक्ट्रॉन है, दो दो चार और दो छह, होने कितने चाहिए? आठ, इसलिए ऑक्टेट नियम का पालन नहीं करता है। चले अब आता है विषम इलेक्ट्रॉन अणु। कुछ अणु ऐसे भी होते हैं जिनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या विषम होती है, राइट, होनी चाहिए छह, होती है पांच, होनी चाहिए आठ, होती है सात। फॉर एग्जाम्पल नाइट्रोजन, जैसे आपके पास में एनओ है, राइट, अब अपने पास ऑक्सीजन के पास में देखो दो दो चार दो छह दो आठ, ऑक्टेट पूरा है, लेकिन वहीं पर यदि नाइट्रोजन की बात करूं तो दो दो चार दो छह और एक सात, विषम है। ऑक्टेट कहता है आठ होने चाहिए, यहाँ तो सम ही नहीं है, ऊपर तो सम तो थी, यहाँ सम भी नहीं है, तो ये भी ऑक्टेट नियम का पालन नहीं करता है। बहुत सारे ऐसे एटम्स मॉलिक्यूल्स हैं जो नहीं करते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं दो दो चार दो छह एक सात, दो दो चार दो छह दो आठ, इसमें पूरा है, लेकिन दो दो चार पाँच छह सात, क्लियर। तो यहाँ भी ऑक्टेट पूरा नहीं है, क्लियर। चलो आगे आ जाओ, अब चलते हैं आगे। अब अपने पास आता है, अब अपने पास आता है विस्तारित ऑक्टेट, यानी एक तो था अभी तक अपने पढ़ा पहले तो ऑक्टेट कंप्लीट नहीं, फिर ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, साथ ही विषम परमाणु इलेक्ट्रॉन्स है। अब आता है कि ऑक्टेट आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आठ से ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन वहां पर वो अष्टक नियम का पालन नहीं करेगा। कई बार क्वेश्चन आता है अष्टक के विस्तार को प्रदर्शित करने वाले यौगिकों के बारे में बताओ, तो आपको ये एग्जाम्पल्स देना है, जैसे पी एफ फाइव है, पी एफ फाइव क्या है आपका ऑक्टेट का विस्तार है, वहीं पर क्या है एस एफ सिक्स है, ये भी क्या है आपका ऑक्टेट का विस्तार है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कक्ष में आठ से ज्यादा है। वहीं पर यदि आप बी सी एल टू का देख, थ्री का देखें, बी सी एल जो आपके पास क्या है बी सी एल थ्री था, बी ई सी एल टू था, है ना, सी एल टू था, ये सब क्या है इनके पास में ऑक्टेट क्या है कंप्लीट नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, और यहाँ पर ऑक्टेट से ज्यादा इलेक्ट्रॉन है। बहुत कम ऐसे हैं जो अष्टक नियम की पालना करते हैं। क्लियर। चले आगे, तो इसे कहते हैं विस्तारित ऑक्टेट कहा जाता है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई। देखो यहाँ पर कितने हैं टोटल इलेक्ट्रॉन टेन, यहाँ पर कितने हैं ट्वेल्व। ये क्वेश्चन आता है इसलिए इसको इंपॉर्टेंट लगा लेना, ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ओके चलो आगे, आगे आते हैं ऑक्टेट सिद्धांत की कुछ अन्य कमियां कौन सी है। कुछ अष्ट उत्कृष्ट गैसें होती हैं, उत्कृष्ट गैसें आप सब जानते हैं helium, neon, argon, krypton, xenon, जिनके बाह्यतम कक्ष में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ऑक्सीजन और फ्लोरीन के साथ मिलकर X E F two, X E O F two आदि कई यौगिक बनाती हैं। कुछ उत्कृष्ट गैसें किसके साथ, ऑक्सीजन और फ्लोरीन के साथ मिलकर क्या करती हैं, कई परमाणु बनाती है, जबकि ऑक्टेट पूरा होने पर तो अपने को किसी के साथ रिएक्शन करना ही नहीं चाहिए। इनको नाम भी क्या दिया गया है, अक्रिय गैस दिया गया है, फिर भी हो रही है, क्यों हो रही है? तो ये क्या है, ये नियमों की उल्लंघना है, यानी ये नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं। अणु के आकार का हिसाब भी नहीं देता, फिक्स कोई साइज नहीं बताता है। कौन <clears throat> कौन नहीं बताता है? अष्टक नहीं बताता है, अष्टक नियम नहीं बताता है। यह अणु की ऊर्जा और सापेक्ष स्थिति के बारे में कोई विचार नहीं देता है। बंधन लंबाई इसे दो परमाणुओं के मध्य केंद्रों के बीच में संतुलन दूरी के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। यानी कि अगला टॉपिक आता है कमियों के बाद बंध लंबाई। बंध लंबाई क्या होती है? कोई भी दो परमाणु है, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे कि अपने पास दो एटम्स हैं, उनके नाभिकों के बीच की जो दूरी होती है, यानी इसकी ये दूरी भी क्या है, बंध लंबाई, ये भी क्या है, बंध लंबाई, राइट। दो परमाणु जब आपस में जुड़ जाते हैं तो उनके नाभिक से बाह्यतम कक्ष की दूरी तो होती है त्रिज्या, और दो नाभिकों के बीच की दूरी कहलाती है बंध लंबाई। क्लियर? इसको अपन एक डायग्राम से भी समझ सकते हैं। देखो आपके सामने स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है जिसमें अपन देखते हैं कि इसकी केंद्र से दूरी जो है वो त्रिज्या है, ये भी केंद्र से दूरी जो है वो क्या है, इसकी त्रिज्या है। ठीक है, अब इन दोनों के बीच की लंबाई जो है वो क्या है आपकी बंध लंबाई। ओके, बात समझ में आ गई। The bond length in a covalent molecule A B R A plus R B, R क्या है, बॉन्ड लेंथ, और आर ए आर बी क्या है, कोवलेंट रेडियस, यानी कि बंध मॉलिक्यूल की क्या है, त्रिज्या है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दो यस मैम, जल्दी से जल्दी से जल्दी से चलते हैं आगे। अब अगला आता है बंध कोण। बंध कोण क्या है? आप सब जानते हैं कि अपने पास जैसे एच टू ओ है, अपने पास क्या है बेटा, अपने पास एच टू ओ है, राइट। इनके बीच का कोण कितना होता है, एक सौ चार डिग्री, राइट। वहीं पर अपन देखें तो अपने पास सी एच फोर है, ठीक है, इनके बीच का बंध कोण होता है एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट। हाँ या ना, बात समझ में आई हुई। तो ये बंध कोण क्या होता है, जब कोई भी परमाणु केंद्रीय परमाणु के साथ जुड़ा हुआ होता है तो उनके दो बंधों के बीच की जो दूरी होती है, दो बंधों के बीच की दूरी उसका बंध कोण कहलाती है। दो बंधों के बीच की दूरी जो एंगल बनाती है वो क्या कहलाती है, बंध कोण कहलाती है। जैसे परिभाषित किया गया है कि इलेक्-, बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन वाले ऑर्बिटल्स का प्रतिनिधित्व करने वाली रेखाओं के बीच का कोण, यह हमें आकार निर्धारित करने में भी मदद करता है। अपन जैसे देखते नहीं है, अपन इस तरह से आकार निर्धारित कर देते हैं तो ये क्या होता है, चतुष्फलकीय आकार होता है। इसी वजह से, किस वजह से, इनके बॉन्ड एंगल की वजह से, बॉन्ड एंगल एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस डैश है, इसी की वजह से इनकी आकृति कैसी होती है, चतुष्क फलकीय होती है।
राइट, बात समझ में आई या नहीं, जल्दी बताओ, यस और नो, फटाफट फटाफट फटाफट। क्लियर? तो ये कह रहा है कि बंध कोण वह मान होता है किसी मॉलिक्यूल में जो क्या करता है, उस मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर को भी डिफाइन कर देता है। क्लियर? जल्दी से बता दो, yes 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 yes. Okay, चलूं आगे, आ जाओ बेटा आ जाओ। अगला टॉपिक आता है बंध एंथैल्पी। बंध एंथैल्पी का मतलब क्या होता है, जरा ध्यान देंगे कि किसी मॉलिक्यूल के जो बंध होते हैं उनके एक मोल को तोड़कर गैसीय परमाणुओं में, गैसीय परमाणु मतलब उदासीन परमाणु में, उदासीन परमाणु में अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा को हम परिभाषित कर सकते हैं। जैसे अपने पास है H2O, तो हमने तोड़ा इसको H2 plus O2, right. तो ये क्या है, एक बंध वियोजन एंथैल्पी है, जिसमें क्या होता है, ये गैसीय परमाणु है यानी उदासीन परमाणु हो जाता है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? तो फटाफट लिख दो yes ma'am. Clear clear clear, जल्दी बताओ जल्दी बताओ। Okay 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 okay, चलती हूँ आगे। अब तो ये बात क्लियर हो चुकी है कि अपन गैसीय परमाणु को अलग करने के लिए क्या होता है, क्या होता है, गैसीय परमाणुओं में अलग करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की मात्रा को परिभाषित कर सकते हैं। ये कह रहा है कि बॉन्ड एंथैल्पी को बॉन्ड पृथक्करण यानी वियोजन एंथैल्पी भी कहते हैं के रूप में भी जाना जाता है। आबंध एंथैल्पी की इकाई किलो जूल पर मोल है। कई बार पूछता है बंध एंथैल्पी की इकाई क्या होती है, बंध ऊर्जा की इकाई क्या होती है, तो वो होती है केजी प्रति मोल। <clears throat> आबंध एंथैल्पी जितनी अधिक होगी आबंध उतना ही मजबूत, सही है। जैसे अपन H2O है तो अब इसमें ऑक्सीजन हाइड्रोजन को अपने को अलग करना है, तो अगर ये कम ऊर्जा ले रहे हैं इसका मतलब बंध दुर्बल है, अधिक ऊर्जा ले रहे हैं इसका मतलब ये बंध प्रबल है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन बंध एंथैल्पी इतनी मोल है। बंध एंथैल्पी का परिणाम जो होता है वो बंध बहुलकता से संबंधित है। आप बंध आबंध जितना अधिक होगा एंथैल्पी उतनी ही अधिक होगी। जरा ध्यान दो, अगर अपन का हाइड्रोजन की बात करें, अपन ऑक्सीजन की बात करें, अपन नाइट्रोजन की बात करें, तो आप बता सकते हैं क्या कि सबसे ज्यादा प्रबल बंध कौन सा होगा? सबसे ज्यादा प्रबल बंध यहाँ पर नाइट्रोजन के मध्य होगा, क्योंकि यहाँ पर ट्रिपल बॉन्डेड है, यानी कि बंधों की संख्या जितनी ज्यादा बंध एंथैल्पी उतनी ही ज्यादा होती है। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके डन, चलते हैं आगे। अब ये कह रहे कार्बन कार्बन आबंध एंथैल्पी की बात करूं, डबल बॉन्ड की बात करूं और ट्रिपल बॉन्ड की, तो आप देखेंगे कि सिंगल बॉन्ड के लिए ऊर्जा चाहिए इतनी, जबकि डबल बॉन्ड के लिए ऊर्जा चाहिए, तो बताओ डबल बॉन्ड में ज्यादा ऊर्जा चाहिए ना? हाँ, इसीलिए कहते हैं कि जितनी ज्यादा ऊर्जा होगी तो कहा जाता है बंध उतना ही ज्यादा प्रबल होता है। क्लियर? तो फटाफट लिख दो यस मैम। <clears throat> देखो बेटा, यहाँ पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन के मध्य जो बंध होता है उसकी बात की जा रही है। इसकी देखो, इनकी देखो, धीरे धीरे क्या होती जा रही है, घटती जा रही है और ये बढ़ती जा रही है। यहाँ पर 431 हो गई कार्बन और हाइड्रोजन और हेलोजन की। यहाँ पर देखो ये धीरे धीरे घटती जा रही है, राइट। तो सिंगल बॉन्ड की, डबल बॉन्ड की, ट्रिपल बॉन्ड की, सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, देखो बढ़ती जा रही है ना, फिर बढ़ती जा रही है, यहाँ से यहाँ बढ़ी, फिर यहाँ से यहाँ बढ़ी। तो क्या होता है, एकल बंध की बंध ऊर्जा, द्विया बंध की और त्रिया बंध की क्या होती है, बंध ऊर्जा में अंतर होता है। एकल बंध कम प्रबल होता है किसकी तुलना में, त्रिया बंध की तुलना में। ट्रिपल बंध जब होगा तो उसको बंध को तोड़ने के लिए अधिक ऊर्जा होगी। ये ठीक वैसा ही है जैसे एक भाई के साथ एक भाई है, अकेला है तो उसे कोई भी दबा सकता है, कोई भी हरा सकता है, लेकिन वहीं पर यदि क्या हो, भाई साथ खड़ा हो, वैसे ही जैसे राम के साथ लक्ष्मण खड़ा था तो राम जी ने क्या कर लिया, युद्ध जीत लिया। हाँ या ना बताओ। और वहीं रावण के साथ उसका भाई नहीं खड़ा था तो इसलिए वो हार गया। तो ऐसे ही इसीलिए इसी सीखें जो हमें अपना इतिहास जो है ना हमें बहुत कुछ सिखाता है, पर हम पढ़ते ही नहीं है। चीजें बहुत रियल लाइफ से कनेक्ट होती है। तो बंध वही है जिसमें क्या हो, एक से अधिक चीजें जुड़ जाती है तो वो बंध प्रबल हो जाता है, उसे तोड़ने के लिए अधिक ऊर्जा की, अधिक शक्ति की आवश्यकता होती है। क्लियर? फटाफट उतारेंगे, जल्दी से बात समझ में आ गई है तो लिखेंगे यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट फटाफट फटाफट। ओके, चलती हूँ आगे। आज आया बेटा बंधन क्रम। <clears throat> बंध क्रम यानी बॉन्ड ऑर्डर। किसी भी मॉलिक्यूल में जो एटम्स के बीच में बंधों की संख्या, किसकी? बंधों की संख्या, किन की संख्या बेटा? बंधों की संख्या। बंध क्रम क्या होता है? बंधों की संख्या होती है। ठीक है, बात समझ में आई। तो बंधों की संख्या ही बंध क्रम यानी बॉन्ड ऑर्डर कहलाता है। तो कहा ना लुईस के अनुसार एक सहसंयोजक बंध में बंध क्रम एक अणु में दो परमाणुओं के बीच में बंधों की संख्या होती है। बंध की संख्या जितनी ज्यादा वही बंध क्रम होता उतना ही ज्यादा होगा, वो उतना ही ज्यादा स्थायी होता जाता है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आता है कि हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की बात करो तो बताइए कि बंध क्रम क्या होगा। तो एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर। तो इसका बंध क्रम कितना है? एक, इसका दो, इसका तीन। तो स्थायित्व का क्रम क्या होगा? सबसे कम स्थायी एक, फिर दो, फिर तीन। क्यों है सबसे ज्यादा स्थायी तीन नंबर? क्योंकि इनमें बंधों की संख्या तीन है। संख्या जितनी ज्यादा स्थायित्व उतना अधिक होता है।
क्लियर? जल्दी से बता दो यस मैम, फटाफट फटाफट फटाफट। <clears throat> जल्दी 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 बता दो, जल्दी से बता दो फटाफट। क्लियर हो गई बात? ओके जी, ओके, आ जाओ। सेकेंड एप क्या कह रहा है? जैसे देखो अभी मैंने बोला वही इसने लिख दिया। O2 में एक है, O2 में दो है, नाइट्रोजन में तीन है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक अणुओं और आयनों में समान बॉन्ड ऑर्डर होता है। इलेक्ट्रॉन की संख्या जिनमें बराबर होती है उनमें बॉन्ड ऑर्डर लगभग लगभग क्या होता है? समान होता है। चलते हैं आगे। F two O two minus two का बंध क्रम यदि आप निकालेंगे तो हमेशा एक ही आएगा। वहीं पर एन टू सी ओ और एन ओ प्लस का बंध क्रम तीन आएगा। तो इनके बंध में क्रम में वृद्धि के साथ बंध एंथैल्पी भी बढ़ती है और बंध लंबाई घटती है। क्यों भाई? बॉन्ड बंधों की यदि संख्या बढ़ रही है, बंधों की यदि संख्या को बढ़ाया जा रहा है तो बॉन्ड में स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, राइट, बंध की एनर्जी ज्यादा होगी, राइट, वहीं पर डिस्टेंस कम होगा। आपको मैं कई बार एग्जांपल देती हूँ ना कि अगर दो मित्र हैं, अगर वो पास में रह रहे हैं तो उनकी घनिष्ठता ज्यादा है, वहीं पर एक विदेश चला जाता है तो वो बंध इतना मजबूत नहीं रहता। इतनी दूरी जो होती है वो बंध की सामर्थ्यता को क्या कर देती है, कम कर देती है। सही बात है, बात समझ में आ गई? फटाफट बताओ यस मैम, जल्दी से लिख दो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ओके चलो जी, आ जाइए आ जाइए। <clears throat> आपके सामने स्क्रीन पर एक एग्जाम्पल नजर आ रहा है कि नाइट्रोजन का बॉन्ड ऑर्डर तीन है, इसीलिए इसकी बंध एंथैल्पी देखो कितनी आ रही है, है ना। वहीं पर ऑक्सीजन की दो है तो उसकी बंध एंथैल्पी क्या आ रही है, कम आ रही है ना, हाँ या ना? क्यों? क्योंकि इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा है, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम है और इसको तोड़ने के लिए अधिक ऊर्जा चाहिए, इसको तोड़ने के लिए कम ऊर्जा चाहिए, राइट। बात समझ में आई तो फटाफट लिख दो यस मैम। अब चलते हैं अपन आगे, अब देखते हैं अपन क्या, अनुनादी संरचना। कौन सी संरचना? अनुनादी संरचना। तो अनुनादी संरचना का क्या मतलब होता है, बहुत इंपॉर्टेंट बात। अनुनाद क्या होता है? किसी भी मॉलिक्यूल को जब एक से अधिक संरचनाओं में प्रदर्शित किया जाता है तो वह उसकी अनुनादी संरचना कहलाती है। किसे? जब किसी एक मॉलिक्यूल को एक से अधिक संरचनाओं में व्यक्त किया जाता है तो वह उसकी अनुनादी संरचना कहलाती है। क्लियर? बात समझ में आई? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो कहा कि व्यवहार को एकल रूप से संरचना द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है, इसलिए इसे कई रूप में प्रदर्शित करने के लिए लुईस ने एक संरचना प्रदर्शित की जिसे अनुनादी संरचना कहते हैं, और ओजोन की लुईस संरचना को हम निम्न प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं। जैसे आपके पास ऑक्सीजन दिखाई दे रहा है, बिल्कुल दिखाई दे रहा है। ये ऑक्सीजन जो है ये कितने रूप में दिखाई दे रहा है आपको? तीन रूपों में। <clears throat> देखो जनरली ऑक्सीजन ओ थ्री जो है ओजोन, उसको अपन इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इस बंद को यहाँ भी ला सकते हैं, ये इस तरफ आ गया, राइट। अब इस दोनों की यदि आप सिमिलर स्ट्रक्चर शो करें तो यानी कि यहाँ पर दोनों पर द्विबंध आ रहा है तो डैश डैश करके अपन दिखा रहे हैं। तो इस प्रकार की संरचना को क्या कहते हैं? अनुनादी संरचना कहते हैं। क्लियर? बात समझ में आई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, इस प्रकार देखो कई प्रकार की अनुनादी संरचनाएं हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। सबसे पहले है कार्बन डाइऑक्साइड, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है, ये दोनों क्वेश्चन एक सौ एक प्रतिशत आता है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड की अनुनाद संरचना देखो क्या होती है, एक बार इस तरफ आ जाएगा बंद और ये इस तरफ, यानी एक बार तीन इस तरफ और एक बार तीन इस तरफ। क्लियर? वहीं पर नाइट्रोजन को, कार्बन मोनोऑक्साइड को देखो, डबल बॉन्ड करके फिर बंद टूटा, एक तरफ प्लस एक तरफ minus. Clear? Okay done. N two O को देखो, triple bond double bond, clear? Okay done. आ जाइए एच एन ओ टू की देखो, ऑक्सीजन नाइट्रोजन स्ट्रक्चर तो यही थी। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो गए तो यहाँ पर, अच्छा जी अच्छा, यहाँ पर ऑक्सीजन डबल बॉन्डेड था, अब यहाँ नहीं होकर के ये कहाँ आ रहा है, ये यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ गया डबल बॉन्ड। क्लियर? ओके जी ओके। एन एच थ्री में देखो, एन एच, अच्छा एच एन थ्री है, ये हाइड्रोजोइक एसिड है, double bond double bond single bond. अब एक जगह क्या आ जाएगा, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आ गया, अब वापस ये यहाँ पर आकर के यहाँ ट्रिपल बॉन्ड आ गया, जल्दी बताओ जल्दी, यहाँ पर, ओके ठीक है, ठीक है जी ठीक है। तो इस प्रकार अपन कई अनुनादी संरचनाओं को व्यक्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में जो वो हैं वो मैं अनुनादी संरचनाएं और एग्जाम्पल्स करवा दूंगी, लेकिन उससे पहले आप ये सब एग्जाम्पल्स अच्छे से करेंगे, अच्छे से इनको नोट करेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। आप अच्छे से इनको पढ़ेंगे, नोट करेंगे ताकि नेक्स्ट क्लास में मेरे से क्वेश्चन पूछ सकें। ओके, तो जब तक मैं नेक्स्ट क्लास में आती हूँ तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो, मस्त रहो, राइट। चलो आगे। अच्छा ओहो, एक चीज तो रहेगी, कैसे जा रही हूँ मैं, नहीं जाना है अभी, तो क्या करना है, एक टॉपिक थोड़ा सा और पढ़ लें। ओके आ जाओ आ जाओ। बंधों की ध्रुवता क्या होती है? तो बंधों की ध्रुवता को अपन देखें तो अपन देखते हैं कि अपने पास बंध जो होते हैं ध्रुवीय प्रवृत्ति के होते हैं, जिन पे प्लस और माइनस आ जाता है। ये मैंने बहुत बार बता दिया है आपको, बहुत ज्यादा बार, ये लास्ट ही है जब अपने को पता हो। तो कहा कि ध्रुवीय सहसंयोजक गैर ध्रुवीय, जिनके पास पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज नहीं होता, जिनकी विद्युत ऋणताएं समान होती हैं, उनमें ध्रुवता नहीं होती है। तो कहा गया परमाणु समान होते हैं, जैसे एच टू ओ टू, इनको इलेक्ट्रॉनों को साझा करके अपन इनको व्यक्त कर सकते हैं। ये आबंध परमाणुओं के बिल्कुल केंद्र में स्थित होते हैं और बंधन को गैर परमाणु सहसंयोजक बंध द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए जैसे H H C L C L, जिनकी विद्युत ऋणताएं क्या होती हैं, विद्युत ऋणताएं समान होती हैं। ओके, तो कहा कि ध्रुवीय बंधन जब क्या होता है, किसी इलेक्ट्रोनेगेटिव में विभिन्न परमाणुओं के बीच में सहसंयोजक बंध उपस्थित होता है तो इनमें साझा करके अत्यधिक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आ जाती है। उदाहरण के लिए HCl अणु में क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन से अधिक होती है, इसकी वजह से इनके मध्य एक पर माइनस चार्ज, एक पर प्लस चार्ज आ जाता है। इसीलिए HCl की बात करूं तो HCl पर आंशिक धनावेश और Cl पर आंशिक ऋणावेश आ जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, देखो सामने एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है सभी बच्चों को। ओके जी, ओके, ध्रुवता आ गई। अब ये कह रहा है इनके मध्य प्रबलतम बंध है, क्यों है? क्योंकि फ्लोरीन की जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो सबसे ज्यादा होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, इसीलिए ये क्या होते हैं, अधिक प्रबल होते हैं। क्लियर। अगला टॉपिक है द्विध्रुव आघूर्ण। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है? द्विध्रुव आघूर्ण का मतलब होता है दो मॉलिक्यूल के बीच में आवेश के मध्य जो अंतर होता है उसे आप कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो ध्रुवता के कारण मध्य अणुओं में क्या होता है, द्विध्रुव अणु के रूप में भी जाना जाता है और उनमें द्विध्रुव आघूर्ण होता है। धनात्मक या ऋणात्मक आवेश के परिणाम स्वरूप आवेशों के बीच की दूरी को प्रभावित परिभाषित किया जा सकता है। जैसे अपन लिख सकते हैं आवेश और आवेशों के बीच की दूरी। देखो जैसे अपने पास ऑक्सीजन है, राइट, तो इनके ऊपर आवेश और इनके बीच की दूरी, इन दोनों का गुणनफल क्या कहलाता है बेटा, द्विध्रुव आघूर्ण कहलाता है। द्विध्रुव आघूर्ण को डिबाई से रिप्रेजेंट करते हैं, इनका मात्रक जो होता है डिबाई होता है, ठीक है, और इसे वन डिबाई बराबर होता है three point three into ten to the power minus thirty centimetre.
ओके, बात समझ में आ गई। तो इस प्रकार अपन किसी का भी डाइपोल मोमेंट निकाल सकते हैं। द्विध्रुव आघूर्ण के अनुप्रयोग जरा ध्यान देंगे। सबसे पहला अनुप्रयोग क्या है? अणुओं की ध्रुवता निर्धारित करने के लिए अपन क्या कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, द्विध्रुव आघूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं कि कोई भी अणु जो है उसकी अपन ध्रुवता कैसे प्रदर्शित कर सकते हैं। वहीं पर अणु की आकृति भी अपन इससे ज्ञात कर सकते हैं। शून्य द्विध्रुव आघूर्ण वाले रैखिक सममित होते हैं, जिन अणुओं की आकृतियां असममित होती हैं वो मुड़े हुए भी होते हैं। इनका द्विध्रुव आघूर्ण निकालने के लिए अपन इनका मान भी ज्ञात कर सकते हैं। साथ ही ध्रुवीय बंधों की प्रतिशत आयनिक चरित्र की भी गणना इसके द्वारा की जा सकती है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। जैसे द्विध्रुव आघूर्ण ज्ञात करके अपन एच टू ओ की आकृति की यदि बात करें तो ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज्यादा होती है तो अपन इसको लिख देते हैं ये वी शेप में होता है। क्लियर, इस प्रकार अपन किसी भी मॉलिक्यूल की क्या कर सकते हैं, आकृति को ज्ञात कर सकते हैं। है संयोजकता बंध सिद्धांत यानी कि वीबीटी थ्योरी। संयोजकता बंध सिद्धांत का मतलब क्या है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। वीबीटी थ्योरी क्या होती है, आप इसे कैसे समझ सकते हैं? वीबीटी यानी कि संयोजकता, यानी कि बाह्यतम किसी परमाणु का बाह्यतम कक्ष वो संयोजकता कोश है, किसी दूसरा परमाणु है उसका भी बाह्यतम कोश। अब इनके मध्य जो बंध बन रहे हैं, इनके मध्य जो बंध बन रहे हैं वो बंध जो है किस प्रकार से बनते हैं, किस प्रकार से एटम्स आपस में जुड़ते हैं, इसके बारे में सबसे पहले वैज्ञानिकों ने अध्ययन करके एक थ्योरी को निर्मित किया, जिसे हम क्या कहते हैं, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, जिसे संयोजकता बंध सिद्धांत भी कहा जाता है। ओके डन, बात समझ में आ गई होगी। क्लियर, यानी हम लोग मॉलिक्यूल्स जब बनता है तो उनमें एटम्स कैसे जुड़ते हैं उसके बारे में यहाँ पर स्टडी करेंगे। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, तो वीबीटी थ्योरी क्या कहती है जरा एक नजर डालेंगे। वैलेंस बॉन्ड थ्योरी हिटलर और लंदन नामक वैज्ञानिक ने पेश की थी और पॉलिंग और अन्य द्वारा विकसित भी की गई। यह परमाणु कक्षाओं की अवधारणा और परमाणुओं के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर आधारित है। वीबीटी थ्योरी किस पर आधारित है, कई बार पूछा जाता है। वीबीटी थ्योरी किस पर आधारित है? परमाणु कक्षकों की अवधारणा, यानी परमाणु जो होते हैं उनके जो कक्षक होते हैं वो किस तरह से होते हैं, साथ ही उन्हीं कक्षकों में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर भी आधारित है। मान लीजिए कि दो हाइड्रोजन परमाणु ए और बी है, राइट, ओके जी। उनके नाभिक जो है वो Na और Nb है, ओके। उनमें मौजूद इलेक्ट्रॉन ई ए और ई बी है। कई बार बच्चा पूछ लेता है मैम ई क्या है बेटा? ई इलेक्ट्रॉन का सिंबल है, ओके। एन जो है वो न्यूक्लियस का सिंबल है, नाभिक। जैसे जैसे दोनों परमाणु आपस में नजदीक आते हैं, नई आकर्षण क्रियाएं होती है, वो आपस में आकर्षित भी होते हैं और प्रतिकर्षित भी होते हैं। सही बात है, ये तो बात क्लियर है, आपको बात समझ में भी आ गई है। प्रतिकारक शक्तियां काम करने लगती है, यानी कि कभी-कभी प्रतिकर्षण होगा, कभी आकर्षण होगा, तो ऐसी युक्तियां जो हैं, ऐसी सिचुएशन जो है वो क्रिएट होना शुरू हो जाती है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके डन। अब वीबीटी जो थ्योरी है उसमें कुछ गुण है, उनके उसके कुछ मुख्य पॉइंट है, या यूं कह दो विशेषताएं हैं, वो क्या है तो देखेंगे जरा। पहला है कि एक परमाणु का नाभिक अपने स्वयं के इलेक्ट्रॉन और दूसरे के इलेक्ट्रॉन की ओर आकर्षित होता है। एक परमाणु का नाभिक, ठीक है, एक परमाणु का नाभिक, ठीक है, दो परमाणु हैं, ये रहे, और इसका नाभिक दूसरे परमाणु के इलेक्ट्रॉन की ओर क्या होता है, आकर्षित होता है। ये बात तो सच है, इसमें कोई दो राय भी नहीं है। दूसरे के इलेक्ट्रॉन की ओर आकर्षित होता है। इसके विपरीत क्या, इसके विपरीत ये कह रहे हैं कि आपके पास में क्या है, नाभिक इलेक्ट्रॉन के बीच में क्या होता है, आकर्षण होता है। वहीं दूसरी तरफ बात करूं तो दोनों परमाणुओं के इलेक्ट्रॉन तथा दोनों परमाणुओं के नाभिकों के बीच में क्या होता है बेटा, प्रतिकारक बल यानी प्रतिकर्षण होता है। बात समझ में आ गई है, राइट? यस और नो जल्दी बता दीजिए। आकर्षण बल दो परमाणुओं को करीब लाते हैं, वहीं प्रतिकर्षण बल एक दूसरे से दूर ले जाते हैं। आपकी स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है, आप देख सकते हैं, राइट। वीबीटी थ्योरी कहती है कि आपके पास में दो क्या है, दो परमाणु है, एटम है, ये रहा एटम H1 और दूसरा एटम है आपका बेटा क्या, HB, HA HB, right. इनके न्यूक्लियस आपको नजर आ रहे हैं, ये रहे न्यूक्लियस दोनों के। अब ये न्यूक्लियसों के बीच में रिपल्सन हो रहा है, वहीं पर इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में क्या हो रहा है, अट्रैक्शन हो रहा है, यानी ये आपस में क्या करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। क्लियर है, बात समझ में आ गई होगी, इसमें कोई भी डाउट है नहीं ना? वेरी गुड। तो जल्दी से फटाफट जल्दी से इसको उतारेंगे ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। यानी एटम्स जो होते हैं परस्पर कैसे जुड़ते हैं, नाभिक और इलेक्ट्रॉन के माध्यम से जुड़ते हैं, क्योंकि उनके बीच में अट्रैक्शन होता है और वही एटम्स जो होते हैं आपस में मिलकर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर देते हैं, वही मॉलिक्यूल्स कंपाउंड का भी क्या कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं। ओके जी, यस, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो फटाफट उतारेंगे, चलते हैं आगे। अब आता है अगला टॉपिक, कक्षीय अतिव्यापन। देखो बेटा, आप लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया है, जरा ध्यान दो। हमने क्या पढ़ा, हमने इस चैप्टर में आयनिक बंध को पढ़ा। हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ लिया है, हमने इस चैप्टर में आयनिक बंध पढ़ा, जिसमें क्या होता है, आयनिक बंध में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का जो है पूर्ण स्थानांतरण हो जाता है। ठीक है, हमने सहसंयोजक बंध पढ़ा, हाँ या ना। सहसंयोजक बंध क्या होता है, सहसंयोजक बंध में इलेक्ट्रॉनों का साझा होता है, ठीक बात है। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, उसके बाद में हमने पढ़ा औपचारिक आवेश। औपचारिक आवेश ये क्या होता है, औपचारिक आवेश का मतलब होता है पर एटम, है ना, पर ईच एटम क्या होता है बेटा, चार्ज कितना होता है। ओके, वो डिस्कस किया। उसके बाद में अपन ने द्विध्रुव आघूर्ण पढ़ा, यानी कि दो एटम्स हैं, उनके बीच की दूरी और उन पर आवेश, Q into क्या दूरी, डिस्टेंस के बीच में क्या संबंध होता है, ये पढ़ लिया। यानी ये क्या कहना चाहता है, आपने एटम देखे, उनके बीच में बंध देखा, बंध दो प्रकार के देखे, उसके बाद में जब बंध बन गया तो इन पर आवेश क्या होता है, जब आवेश हो गया तो आवेश और दूरी में क्या संबंध होता है वो देख लिया, ठीक बात है। अब जब आवेश और दूरी के बीच में संबंध आ गया तो कहा कि ये आपस में जुड़े कैसे हैं, यानी कि अब ये जब ये आपस में जुड़कर मॉलिक्यूल बना रहे हैं तो वो मॉलिक्यूल कैसे बन रहा है, तो उसके लिए आपने वीबीटी थ्योरी पढ़ ली, राइट भाई, बात समझ में आ गई होगी, सब बच्चों को क्लियर हो गया होगा, हाँ या ना जल्दी बता दो। तो आपने वीबीटी थ्योरी पढ़ ली। अब जब मॉलिक्यूल बन चुका है तो मॉलिक्यूल बनने के बाद में ये मॉलिक्यूल आपस में नजदीक किस प्रकार आते हैं, नजदीक तो आएंगे, जैसे अभी इसमें पता है कि दोनों मिलेंगे तो मॉलिक्यूल बनेगा, यानी नजदीक तो आएंगे, पर नजदीक आने की थ्योरी क्या होगी, वो थ्योरी क्या है, वो कैसे आएगा? तो कहा कि वो थ्योरी या वो अवधारणा है कक्षकों का अतिव्यापन। अतिव्यापन को इंग्लिश में ओवरलैपिंग कहते हैं, जिसमें मॉलिक्यूल एक दूसरे पर अभिविन्यासित हो जाते हैं। यानी मॉलिक्यूल जब आपस में अभिविन्यासित होते हैं तो वो बंध बनाएंगे और वो बंध किस प्रकार के हो सकते हैं इसके बारे में आप डिस्कस करेंगे। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 फटाफट फटाफट बता दीजिए जी। बात समझ में आ गई है, ओके जी ओके। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं कि अतिव्यापन होता क्या है। आइए, यदि हाइड्रोजन अणु के निर्माण में न्यूनतम ऊर्जा अवस्था का उल्लेख करें तो दो एच परमाणु, दो एच परमाणु इतने करीब होते हैं कि उनके परमाणु कक्षकों को आंशिक अंतर्वेश से गुजरने की अनुमति मिलती है। यानी कि अगर आप दो परमाणुओं की बात करें हैं तो ये आपस में जब नजदीक आते हैं तो ये आपस में क्या हो जाते हैं, एक दूसरे के ऊपर अंतर परिवर्तित हो जाते हैं। अंतर प्रवेश यानी कि एक दूसरे के अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। बात समझ में आ गई। परमाणु कक्षकों के इस आंशिक अंतर प्रवेश को परमाणु कक्षकों का अतिव्यापन यानी ओवरलैपिंग कहा जाता है। ओवरलैपिंग का मतलब समझ में आ गया सभी को? ओवरलैपिंग का मतलब होता है एक परमाणु का भाग दूसरे परमाणु के ऊपर आ जाता है, यानी वो ओवरलैपिंग हो जाती है, एक कक्षक दूसरे कक्षक के ऊपर अभिविन्यासित हो जाता है। ओवरलैप में भाग लेने वाले ऑर्बिटल्स यानी कि कक्षक, कक्षक की विशेषताओं के आधार पर परमाणु कक्षकों के बीच ओवरलैप सकारात्मक, नकारात्मक या शून्य हो सकता है। यानी भाग लेने के बाद में अगर वो आपस में ओवरलैपित हो रहे हैं तो उस समय क्या हो सकता है, कक्षकों के बीच में ओवरलैपिंग सकारात्मक हो सकती है, यानी कि दोनों ओवरलैपिंग करके बड़ा आकार बना सकते हैं, छोटा आकार बना सकते हैं, या फिर कोई परिवर्तन ना हो ऐसा भी संभव हो सकता है। इट्स अ कॉल्ड ओवरलैपिंग या फिर अपन से कहते हैं अतिव्यापन। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, और लास्ट तक जुड़े रहना, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे एग्जाम में क्वेश्चन आना ही होता है। चलूं आगे? ओके जी ओके। आइए, आपके सामने बोर्ड पर एक डायग्राम नजर आ रहा है, आ रहा है ना सभी को? बिल्कुल। दो हाइड्रोजन एटम्स आपको नजर आ रहे हैं, आ रहे हैं सभी बच्चों को हाइड्रोजन एटम्स?
हाँ जी, ये रहा one s orbital of hydrogen atom. One s कैसे है? क्योंकि हाइड्रोजन पर एक ही तो इलेक्ट्रॉन होता है, वन एच वन, तो वन एस वन हो गया, तो एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो ये हो गया वन एस ऑर्बिटल। इसका भी ये क्या है, वन एस ऑर्बिटल। जब आपस में क्या करते हैं, ओवरलैपिंग हो रही है, ओवरलैपिंग हो गई, ये रही overlapping, overlapping of atoms, atomic orbital, यानी परमाणुओं का क्या अतिव्यापन, ये इस प्रकार आपस में जुड़ जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये ऐसे ही <coughs> क्यों जुड़े हैं और कैसे भी जुड़ सकते हैं। अरे अगर किसी कक्ष का आकार गोलाकार है, हाइड्रोजन में एस कक्षक है, तो एस कक्षक का आकार मैंने आपको सेकंड चैप्टर में भी समझाया है, उसका आकार गोलाकार है जिसमें कोई भी दिशा निश्चित नहीं है, यानी कोई एक्सिस निश्चित नहीं होती है, उसमें सभी एक्सिस मौजूद होती हैं, तो वो कैसे भी जुड़ सकता है। क्लियर बात समझ में आई? ओवरलैपिंग क्लियर हो गया तो फटाफट बता दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी कमेंट में लिखेंगे बेटा, जल्दी जल्दी जल्दी। बात समझ आई या नहीं फटाफट बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। आ गई? ओके डन, चलती हूँ आगे। अब आता है अतिव्यापन जब हो रहा है तो वो अतिव्यापन कितने प्रकार का होगा? तो कहा कि अतिव्यापन जो है आपके पास किसके आधार पर, सहसंयोजक बंधों के आधार पर दो अलग-अलग श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। पहला सिग्मा बंध, सिग्मा बंधन, यानी दो प्रकार से इन्हें वर्गीकृत किया गया है। वो दो प्रकार पता है कौन सा है? एक तो सिग्मा बंध बनेगा और एक पाई बंध बनेगा। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे सिग्मा बंध की, है ना। तो मैं एक बार क्या करती हूँ, आपको एक चार्ट बना देती हूँ ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। ओके ठीक है जी, आ जाइए। तो आपके पास दो प्रकार के सहसंयोजक बंधन के आधार पर ये दो प्रकार के होंगे, सिग्मा बंध के आधार पर और एक बेटा पाई बंध के आधार पर। ठीक है, सिग्मा बंध जब होता है तो उसमें ओवरलैपिंग दो तरह की होती है, एस एस अतिव्यापन और एक होता है एस पी अतिव्यापन। लेकिन पाई बंध में जो है वो पी पी अतिव्यापन होता है। क्या होता है? पीपी अतिव्यापन होता है। एक होता है अक्षीय, एक होता है समपार्श्विक, समपार्श्विक अतिव्यापन। ओके, बात क्लियर हो गई होगी। तो आप ये चार्ट बना सकते हैं ताकि आपको भी बात क्लियर हो जाए। फटाफट फटाफट जल्दी से उतारेंगे ताकि बात क्लियर हो जाए। कई बार बच्चे कहते हैं मैम आप थोड़ा साइड में हो जाओ तो हम स्क्रीनशॉट ले लें। मैं साइड में होती हूँ पर इतना ही समय होता है ना राजा, तो आप लोग स्क्रीनशॉट की बजाय इसे बना लिया कीजिए। ठीक है, नोट्स प्रॉपर तैयार कर रहे हैं ना आप लोग? यस और नो जल्दी बताओ। हाँ बातें कर लो, तुम बातें कर लो, एक काम करो पढ़ाई तो बाद में भी हो जाएगी, है ना, पढ़ाई तो बाद में भी कर लेंगे, क्या है खूब समय पड़ा है, पूरी जिंदगी पढ़ना ही तो है, क्या पता जो दोस्त अभी मिल रहे हैं वो बाद में मिलेंगे या नहीं। दोस्त भी तभी दोस्त रहता है जब आप में कोई बात रहेगी, है ना। अगर आप के अंदर कोई ऐसी खूबी नहीं हुई तो वो दोस्त भी एक समय के बाद में आपसे बात नहीं करेगा बेटा। इसलिए समय की नज़ाकत को समझते हुए ध्यान केवल पढ़ाई पर दो, ये दोस्त सब मिल जाएंगे बाद में भी, है ना। वो नहीं कहते, आपने नहीं सुना है कि अगर हम लोग सक्सेस हो जाते हैं तो सब लोग आ जाते हैं कि हाँ मैं इसका ये लगता हूँ, मैं इसका ये लगता हूँ, और वहीं पर यदि आप सक्सेसफुल नहीं है तो वहां पर क्या हो जाता है, वहां पर अपन देखते हैं कि जो जान पहचान वाला है ना वो भी क्या कह रहा था, नहीं नहीं मैं इसको नहीं जानता, कोई दूर का रिश्तेदार होगा। क्यों? क्योंकि आप कुछ कर नहीं रहे हैं। अगर वहीं पर आप एक सफल इंसान बन जाते हैं तो वहां पर आपको अनजान लोग भी आपके साथ जुड़ जाते हैं और रिश्ते बना लेते हैं। तो इसलिए ऐसा बनाओ कि लोग तरसें, है ना। आप चला करके अपने आप को इतना क्या कहते हैं कि बहुत ही सस्ता मत बनाओ कि आपको कोई भी हर चीज के लिए अवेलेबल कर ले, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान दो, पढ़ाई के लिए ध्यान दो बेटा, बहुत जरूरी है ये। आगे बात समझ में? चलो जी चलो, अब चलते हैं आगे। सबसे पहले आता है सिग्मा बंधन, ठीक है। सिग्मा बंधन का क्या मतलब होता है? इस प्रकार का सहसंयोजक बंधन आधे भरे परमाणु कक्षकों के कक्षीय अतिव्यापन द्वारा बनता है। यानी अतिव्यापन में पूर्ण पूरित, अर्धपूरित और रिक्त कक्षक भाग ले सकते हैं, राइट। अतिव्यापन की एक विशेषता होती है कि अतिव्यापन में पूर्ण पूरित, अर्धपूरित और रिक्त सभी प्रकार के कक्षक भाग ले सकते हैं। तो इसमें इसने कहा है कि आधे परमाणु कक्षकों के अतिव्यापन द्वारा बनता है परमाणु कक्षाओं, अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ हाँ, अतिव्यापन में आधे भरे हुए कक्षक भाग लेंगे, लेकिन संकरण में वो कंडीशन आएगी आधे पूरे रिक्त सभी कक्षक भाग ले सकते हैं, अतिव्यापन में नहीं, सॉरी है ना, मैं अपने शब्दों को वापस करेक्शन दे रही हूँ कि अतिव्यापन में केवल आधे भरे हुए कक्षक ही भाग ले रहे हैं। अंतर्नाभिकीय अक्ष के साथ में ओवरलैपिंग करते हैं और अंत से अंत तक या शीर्ष पर ओवरलैप करते हैं। एस और पी ऑर्बिटल के बीच तीन प्रकार के अक्षीय ओवरलैपिंग हो सकती है, जैसा कि नीचे चर्चा में कहा गया है। पहला एस एस अतिव्यापन। ओके, बात समझ में आई? जल्दी बता दीजिए यस और नो, फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी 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 जल्दी। एस एस अतिव्यापन, एस एस अतिव्यापन का मतलब क्या होता है? इस मामले में नीचे दिखाए गए अनुसार आंतरिक अक्ष के साथ दो आधे भरे हुए एस ऑर्बिटल का ओवरलैप हो जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर अपन देखते हैं कि अपने पास जो एस ऑर्बिटल है वो दूसरा एस ऑर्बिटल है। एस ऑर्बिटल की आकृति कैसी होती है? एस ऑर्बिटल की आकृति राउंड शेप में होती है, ठीक बात है। और ये एस एस अतिव्यापन कर देते हैं, क्योंकि इनकी कोई वैसे आकृति नहीं होती है। ठीक है, बात समझ में आई, यहाँ कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एस एस अतिव्यापन में तो जनरली जैसा आकार है वैसा ही ये क्या कर लेते हैं, परस्पर जुड़ करके क्या कर लेते हैं, अतिव्यापन कर लेते हैं, क्योंकि इसकी तीनों एक्सिस क्या है, मौजूद है, कोई एक्सिस फिक्स नहीं है, किसी भी तरीके से आप प्रदर्शित कर सकते हैं। चले, अच्छा वहां भी ध्यान दे लेना। अब अपन ने क्या किया था, अभी अपन ने एक चार्ट बनाया था ना अतिव्यापन में ही, कक्षीय अतिव्यापन। अभी अपन ने क्या, हाँ चार्ट बनाया था ना कि अकक्षीय अतिव्यापन, अतिव्यापन की जो अवधारणा है उसके अंदर अपन ने क्या किया था, यहाँ पर ही तो बनाया था अतिव्यापन के प्रकार। अच्छा हाँ, अपन ने एक चार्ट बनाया था ना, जिसमें अपन ने क्या बताया था कि ये सिग्मा और पाई बंध, तो इसमें केवल पीपी अतिव्यापन जो पार्श्विक होता है ना वही आता है, बाकी इसमें तीनों आ जाते हैं। कौन कौन से बेटा इसके अंदर आ जाते हैं क्या, एस अतिव्यापन, एस एस, एस पी और पीपी, है ना, अक्षीय, तीनों ही सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। और पीपी जो होता है वो पार-, समपार्श्विक जो है उसमें क्या हो जाता है बेटा, कौन सा अतिव्यापन हो जाता है, पाई बंध का निर्माण हो जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई? तो फटाफट देख लीजिए जल्दी से, अतिव्यापन ये भी क्लियर है। अब आता है एस एस अतिव्यापन, सबका क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आता है एस पी अतिव्यापन। तो ये एस पी अतिव्यापन क्या होता है? एस पी अतिव्यापन का मतलब होता है जिसके अंदर एक एस कक्षक और एक पी कक्षक, पी का भी कौन सा, पी एक्स कक्षक जब आपस में जुड़ते हैं तो वो क्या करवाता है, अतिव्यापन जो होता है वो क्या कहलाता है बेटा, एस पी अतिव्यापन कहलाता है। देखो इनमें एक परमाणु के आधे भरे हुए एस ऑर्बिटल का दूसरे परमाणु के आधे भरे हुए पी ऑर्बिटल के साथ ओवरलैपिंग शामिल है। इस प्रकार बने बंधन को एस पी अतिव्यापन कहते हैं, यानी सिग्मा बंध का निर्माण करते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चलते हैं आगे। आपके सामने स्क्रीन पर डायग्राम बनाया हुआ है, राउंड शेप में एस कक्षक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डंबलाकार किसकी आकृति होती है, पी कक्षक के, यानी पी कक्षक की जो आकृति होती है, पी कक्षक की जो आकृति होती है वो कैसी होती है, डंबलाकार होती है, डंबलाकार होती है। तो ये डंबलाकार जब होती है तो इस एक्सिस में है ना, ऐसे अपने पास पी एक्स, ये पी एक्स हो गया है ना, यहीं पर देखूं तो ये क्या हो गया, पी वाई हो गया, और यहीं पर सीधा देखूं तो पी जेड हो जाता है, राइट। तो एक्स एक्सिस इसके साथ जुड़ता है तो एस की तो कोई एक्सिस होती ही नहीं है, तो वो कैसे भी जुड़ेगा, जैसे भी जुड़ता है तो इसे क्या कह देते हैं, एस पी अतिव्यापन। और कौन सा बंध बन जाता है, सिग्मा बंध बन जाता है। बात समझ में आ गई? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। सिग्मा बंध का क्या मतलब होता है? जब समान एक्सिस आपस में जुड़ती हैं, समान एक्सिस में जब वो जुड़ते हैं, एक ही अक्ष पर जब वो अभिविन्यासित होते हैं तो उन्हें क्या कह देते हैं? अक्षीय अतिव्यापन में भी कौन सा अतिव्यापन? एसपी अतिव्यापन। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, और उतार लीजिए जो आपको बताया गया है, फटाफट फटाफट फटाफट। ओके, उतार लिया। चलो जी आगे। अब आता है पीपी अतिव्यापन। पीपी अतिव्यापन अक्षीय भी होता है और समपार्श्विक। तो इसमें कहा है कि एक परमाणु के आधे पी ऑर्बिटल के साथ दूसरे के आधे पी ऑर्बिटल के साथ जुड़ करके सह अक्षीय ओवरलैपिंग शामिल है। बनने वाले बंध को पीपी सिग्मा बंध अतिव्यापन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पीपी सिग्मा बंध आबंध कहते हैं। क्लियर? ओके जी ओके। देखो सामने इस आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि ये भी सेम एक्सिस में है, पी एक्स, ये भी क्या है, पी एक्स, दोनों सेम एक्सिस में है। तो आपस में जुड़कर जब अतिव्यापन करते हैं तो ये अतिव्यापन क्या कहलाता है आपका? कौन सा अतिव्यापन है ये? ये आपका कौन सा है? पीपी अतिव्यापन होता है। क्लियर? अगर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 जल्दी। चलूं आगे? ओके जी ओके डन। अब आता है अगला पाई आबंध। पाई आबंध का मतलब होता है कि जब मॉलिक्यूल इस तरह से अरेंज ना होकर जब वो ऐसे अरेंज होते हैं और ऐसे अतिव्यापन करते हैं तो आप देख सकते हैं कि इस प्रकार जो बंध बन रहा है वो बंध सेम एक्सिस में है लेकिन पार्श्विक है, यानी कि एक्सिस इसे ना होकर इस तरह से बंध बन रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं? समपार्श्विक अतिव्यापन कहते हैं। इस प्रकार के सहसंयोजक बंध तब तक बनता है जब परमाणु कक्षाएं इस तरह से ओवरलैपिंग होती है कि उनकी दूरी पर एक दूसरे के समांतर और आंतरिक अक्ष के लंबवत रहती है। ये रही आपकी समान दूरी जो है वो क्या रहती है, एक दूसरे क्या है, समानांतर ही तो है, हाँ या ना, जल्दी बताओ। तो एक दूसरे के समानांतर हो गई और समानांतर और आंतरिक कक्ष के क्या होती है, लंबवत होती है। तो ये जो आंतरिक कक्ष होंगे वो एक दूसरे के क्या होंगे भाई, लंबवत होते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई। नीचे दो तस्तरी प्रकार के आवेशित बादल होते हैं जो पाई बंध का निर्माण करके इलेक्ट्रॉन को पाई इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। यानी इस बंध में जो इलेक्ट्रॉन भाग ले रहे हैं, जो पाई बंध बनाने में भाग ले रहे हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, पाई इलेक्ट्रॉन कहते हैं। और वहीं पर जो अपने कक्ष जो होते हैं, जो ऑर्बिटल्स होने होते हैं, उन्हें हम पाई ऑर्बिटल्स कहते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके जी ओके, चलते हैं आगे। आपके सामने स्क्रीन पर बहुत ही सुंदर सा एक डायग्राम नजर आ रहा है, राइट, है ना। तो वो क्या कह रहा है, यहाँ पर कौन सी एक्सिस दिखाई दे रही है, समपार्श्व। ये हमेशा वाई एक्सिस होती है बेटा। कौन सी एक्सिस होती है, वाई एक्सिस होती है, जहां पर अपन इस तरह से पी ऑर्बिटल लिख दिए हैं। अब इनमें यह अतिव्यापन यहाँ से यहाँ हो रहा है, ठीक है, तो ये आपस में इस तरह से जुड़ रही हैं, तो इसे अपन क्या कहते हैं, ये ओवरलैपिंग क्या कहलाती है, ये ओवरलैपिंग कहलाती है पीपी, सम पार्श्विक अतिव्यापन कहलाता है। और ये आपस में जुड़कर क्या कहलाती है, देखो ये ऐसे जुड़ गई, ठीक है। अब इसको सीधा करके देखो तो ये यूं ही तो दिखाई दे रहा है, हाँ या ना, सही है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होंगे उन्हें क्या कहेंगे, पाई इलेक्ट्रॉन, और इन कक्षकों को क्या कहेंगे, पाई कक्षक। और ये जो बंध बन रहा है सैंडविच लाइक, इसे हम कहते हैं पाई बंध। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, सभी बच्चे फटाफट लिखेंगे बेटा, जल्दी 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 फटाफट बता दीजिए बात समझ में आई है या नहीं। आ गई, ओवरलैपिंग क्लियर हो गई, बिल्कुल जी बिल्कुल। अब चलते हैं हम अपने अगले टॉपिक पर, जिसका नाम क्या है, संकरण। आप सबने संकरण नाम सुना हुआ तो है, राइट। हमने संकर जातियां भी पढ़ी है। विज्ञान जब आप पढ़ते हैं तो इन सब चीजों का नाम तो पता होता ही है, लेकिन इनके अर्थ कुछ अलग-अलग बताते हैं, राइट। जैसे बायोलॉजी में यदि मैं बात करूं तो संकरण की स्थिति की यदि बात की जाती है तो वहां अपन कह देते हैं कि संकर जातियां होती है, यानी कि अपन बात करते हैं ना, जैसे कि गधा और घोड़ा है, है ना, तो उनकी जो संकर जाति बनी है वो खच्चर है, वो अधिक पावरफुल भी होता है। वैसे ही बहुत सारी संकर पौधों में भी बात की जाती है, जैसे मेंडल था, उसने संकर जातियां उत्पन्न की ही थी ना, तो वैसे ही संकर जातियां अधिक कैपेबल होती है, अधिक स्ट्रोंग होती है, अधिक एनर्जेटिक होती है, है ना, क्योंकि उनमें दोनों के गुण बराबर बराबर नजर आते हैं। तो वैसा ही संकरण यहाँ पर है, बस यहाँ पर इतना सा फर्क है <coughs> कि संकरण जो होता है, <coughs> अगर मैं संकरण की बात करूं तो यहाँ पर यह कहा जाता है कि कोई भी जो कक्षक होते हैं, एस पी डी कक्षक जो होते हैं वो परस्पर मिलते हैं, लेकिन जब वो मिलते हैं तो उनमें कौन-कौन से कक्षक भाग ले सकते हैं, तो कहा गया कि संकरण में एस पी और डी कक्षक भाग लेते हैं, लेकिन तीनों कक्षकों के अर्धपूरित, अर्धपूरित, पूर्णपूरित पूर्ण पूरित या फिर रिक्त कक्षक भी भाग ले सकते हैं और इनकी ऊर्जाएं जो हैं वो क्या हो सकती है, भिन्न भिन्न हो सकती है, इनकी आकृतियां भिन्न भिन्न हो सकती है। लेकिन जब ये आपस में जुड़ जाते हैं, जब ये कक्षक परस्पर जुड़ जाते हैं तो समान ऊर्जा और समान आकृति के कक्षक बना लेते हैं। समान ऊर्जा और समान आकृति के कक्षकों का निर्माण कर देते हैं। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। संकरण का मीनिंग सबको समझ में आ जाना चाहिए। जल्दी जल्दी बताओ आपको बात समझ में आ गई है तो फटाफट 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 जल्दी से बता दीजिए। ओके डन। तो आइए संकरण की परिभाषा पर एक नजर डालते हैं। संकरण को इंग्लिश में हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। थोड़े भिन्न ऊर्जा ऑर्बिटल को आपस में मिलाने की प्रक्रिया है, यानी कि अर्धपूरित, पूर्ण पूरित और रिक्त कक्षक समान ऊर्जा के नहीं होंगे। भिन्न भिन्न ऊर्जा और भिन्न भिन्न आकृति के कक्षक जब परस्पर मिलाए जाते हैं और नए कक्षकों का जब निर्माण करते हैं, इस प्रक्रिया को संकरण कहते हैं, ताकि उनकी ऊर्जाएं क्या हो जाए, पुनर्वितरित होकर, जिनके परिणाम स्वरूप समान ऊर्जा और समान आकृति के ऑर्बिटल्स यानी कक्षकों का निर्माण हो जाता है। और नए बनने वाले इन कक्षकों को हम लोग क्या कहते हैं, समतुल्य कक्षाओं का नया समूह बनाती है, जिन्हें संकर कक्षक कहा जाता है। जिन्हें क्या कहा जाता है, जिन्हें संकर कक्षक कहा जाता है। बात समझ में आ गई होगी। संकरण की परिभाषा क्या है बेटा? जब भिन्न भिन्न ऊर्जा और भिन्न भिन्न आकृति के कक्षक परस्पर ऊर्जाओं का पुनर्वितरण करके नए कक्षकों का, जिनकी ऊर्जा समान, जिनका आकार समान होता है, इन्हें संकर कक्षक तथा इस प्रक्रिया को संकरण कहते हैं। बात समझ में आई? संकरण की परिभाषा समझ में आई? संकरण किसे कहते हैं? जब भिन्न भिन्न ऊर्जा और भिन्न भिन्न आकृति के कक्षक परस्पर ऊर्जा का पुनर्वितरण करके समान ऊर्जा व समान आकृति के नए कक्षकों का निर्माण करते हैं तो इन्हें संकर कक्षक तथा इस प्रक्रिया को संकरण कहा जाता है। बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। समझ में आ गई? अरे बातें नहीं करो तुम, बातें कर रहे हो ना, फिर से बाद में बातें कर लेना, पहले ध्यान इधर दो। क्लियर हो गया? ओके जी ओके, आ जाइए, चलते हैं आगे। अब कहा कि संकरण की कुछ विशेषताएं होती हैं, यानी कोई भी संकरण प्रक्रिया जब होगी, जब कक्षक आपस में मिलेंगे तो क्या कंडीशंस फॉलो होनी चाहिए, क्या कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। तो कहा गया कि संकर कक्षकों की संख्या संकरित होने वाले परमाणु कक्षकों की संख्या के बराबर होती है। बिल्कुल, जितने कक्षक भाग ले रहे हैं, जैसे दो कक्षक यानी एक एस और एक पी कक्षक भाग ले रहा है, तो कितने कक्षक हो गए, एक और दो, एक और एक प्लस में करो तो कितने कक्षक? दो कक्षक। तो निर्माण होगा ना जब नए कक्षकों का निर्माण या बनने वाले जो नए कक्षक होंगे, बनने वाले जो नए कक्षक होंगे उनकी संख्या भी क्या होगी? बनने वाले नए कक्षक भी क्या होंगे? बनने वाले नए कक्षक क्या होंगे? दो ही होंगे। जब दो संकरण में भाग ले रहे हैं तो संकरित कक्षक भी दो ही बनते हैं। बात क्लियर हो गई? तो फटाफट लिख दीजिए yes ma'am, okay done. Second, संकरित कक्षाएं हमेशा ऊर्जा और आकार में समान होंगे। मैंने बताया ना, जब भाग लेने वाले कक्षक तो भिन्न भिन्न ऊर्जा के हो सकते हैं, भिन्न भिन्न आकृति के हो सकते हैं, लेकिन संकरित जो कक्षक बनेगा बेटा उनकी ऊर्जा और उनका आकार हमेशा क्या होगा राजा? हमेशा बराबर होता है। चले आगे, ओके अगला देखो, शुद्ध परमाणु कक्षक की तुलना में जो संकरित कक्षक होते हैं स्थिर बंध बनाने और अधिक प्रभावी होते हैं। अभी मैंने नहीं कहा था कि जैसे अपन ने देखा कि घोड़ा और गधा जो है उसके निर्माण से खच्चर बन रहा होता है तो वो अधिक पावरफुल होता है। क्यों होता है? क्योंकि उसकी दोनों जो, जो दो अपन ने जातियां बात की हैं उन दो जातियों से जो बनता है, जो नया अपने पास प्रोडक्ट बन रहा है, जो नई जाति बन रही है, उसमें उन दोनों के बेस्ट गुण आते हैं, इसकी वजह से वो अधिक पावरफुल होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई? फटाफट लिख दीजिए यस मैम। आगे चलते हैं। आगे कह रहा है कि संकरण का प्रकार अणुओं की ज्यामिति को अंकित करता है। जैसे मैंने पहले ही स्टार्टिंग में बोला था कि संकरण ऐसा बेस है इलेवेंथ का जो किसी भी परमाणु की स्ट्रक्चर को बहुत ही अच्छे से क्लियर कर देता है। जिस बच्चे को संकरण समझ में आ गया इसका मतलब उसको आकृतियां सभी मॉलिक्यूल्स की आती है। ओके, बात समझ में आई? तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। बात क्लियर हुई या नहीं जल्दी बताओ, बोलो भाई। क्लियर? ओके डन, चले आ जाइए। अब देखो, अब कहते हैं कि संकरण के लिए महत्वपूर्ण शर्तें जरूरी क्या है तभी संकरण होगा। तो पहला है परमाणु के संयोजकता कोश में मौजूद कक्षाएं संकरित होती हैं, यानी कि कोई परमाणु के बाह्यतम कोश के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वही हमेशा संकरण में भाग लेते हैं। बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन, इंटरनल नहीं, ध्यान से, क्लियर। सेकंड, संकरण में भाग लेने वाले कक्षकों में ऊर्जाओं का केवल एक छोटा सा अंतर होना चाहिए, समान ऊर्जा के नहीं, अंतर तो चाहिए ही चाहिए, राइट। कहा ना भिन्न भिन्न ऊर्जाएं, राइट। चलते हैं आगे। संकरण से पूर्व इलेक्ट्रॉनों का संवर्धन आवश्यक शर्त नहीं है।
पूर्ण इलेक्ट्रॉन का संवर्धन यानी सारे ही इलेक्ट्रॉन संकरण में भाग लें, ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ है, ऐसा कहीं भी जरूरत नहीं है। सारे इलेक्ट्रॉन भाग ले भी सकते हैं और नहीं भी, क्योंकि जितनी जरूरत उतना काम, जबरदस्ती तो नहीं दे सकते ना, तो वही कहना चाह रहा है। चलते हैं लास्ट, यह आवश्यक नहीं है कि केवल आधे भरे हुए कक्षक ही संकरण में भाग ले। बताया था मैंने कि संकरण वह प्रक्रिया है जिसमें अर्धपूरित, पूर्ण पूरित और रिक्त कक्षक भी भाग ले सकते हैं। बताओ जी बताओ, बात समझ में आई या नहीं? जल्दी जल्दी बता दीजिए फटाफट फटाफट। यदि बात समझ में आ गई तो फटाफट थम्स अप भेज दो, जल्दी से भेज दो सभी बच्चे, जल्दी भेज दो, समझ में आ गई है तो सभी बच्चे भेज दो। ओके जी ओके डन, यानी सबका क्लियर है। चलते हैं आगे। अब आता है संकरण के प्रकार, यानी संकरण कितने कितने प्रकार का होता है, देख ले। देखिए जी, विभिन्न मिश्रण में शामिल जो कक्षक हैं उनके प्रकार के आधार पर अलग अलग प्रकार दिए हैं, जैसा कि पहला है sp3, sp2, sp, sp3d, sp3d2। यानी कहने का तात्पर्य क्या है? कहने का तात्पर्य है एक S और तीन P कक्षक भाग लेते हैं, px, py, pz, तो क्या बनता है sp3। वहीं पर बात करूं एक S और दो P कक्षक px, py, तो क्या बन जाता है sp2। यदि sp की बात करूं तो एक S और px भाग लेता है तो होता है sp संकरण। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर sp होगा, px भी होगा, py भी होगा, pz भी होगा और d भी होगा। ओके, और यहाँ पर similarly x, py, pz और d कक्षक भी भाग लेंगे। D में पांच कक्षक होते हैं, उसमें से दो d कक्षक हमेशा संकरण में भाग लेते हैं, तो वो हो जाता है sp3d, sp3d2। बात समझ में आई या नहीं? जल्दी जल्दी बता दो, यस और नो। अगर आ गई है तो लिख दीजिए यस मैम। देखो बेटा, बातें मत करो, जो तुम्हें डिस्टर्ब कर रहा है उसे कह दो कि क्लास के बाद बात करेंगे। ओके, एक घंटे में कुछ नहीं होता, लेकिन यदि ध्यान ना दिया तो समय हाथ से निकल जाएगा और उसके बाद में उसे पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। ओके, चले आ जाइए, क्लियर हो गया। तो आज हम जो है ये दो जो अपने S P, S P, S P और sp2 संकरण जो है उनको डिस्कस करते हैं, फटाफट देखें, और उसके बाद में अपन तीन जो है वो कल डिस्कस करेंगे अगली क्लास में। चलते हैं बेटा, पहला देखो एसपी संकरण। एसपी संकरण का क्या मतलब होता है?
संकरण की वह प्रक्रिया जिसमें एक एस व एक पी कक्षक परस्पर भाग लेकर दो एसपी संकरित कक्षक का निर्माण करते हैं। इस प्रक्रिया को एसपी संकरण तथा इससे बनने वाले कक्षकों को क्या कहते हैं? एसपी संकरित कक्षक कहते हैं। राइट, आ जाइए देखिए परिभाषा क्या कहती है। इस संकरण में एक एस कक्षक और एक पी ऑर्बिटल संकरण करके दो समतुल्य हाइब्रिड कक्षक बनाते हैं, जिन्हें एसपी संकरित कक्षक संकरित कक्षक के रूप में जाना जाता है। दो एसपी संकरित कक्षक परस्पर 180 डिग्री पर जुड़ते हैं या 180 डिग्री का कोण बनाते हैं और एक सीधी रेखा के रूप में प्रदर्शित होते हैं। इसीलिए अणु में रेखिक ज्यामिति प्रदर्शित होती है, यानी कि अगर इस तरह से आपस में जुड़ रहे हैं तो आपस में कौन सा रेखिक संरचना का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन यहाँ एक एस और एक क्या होगा, पी कक्षक होता है। प्रत्येक हाइब्रिड में 50% एस करेक्टर और 50% पी करेक्टर होते हैं। अणुओं के उदाहरण है B F two, B C L three, B H two आदि। देखो सामने एक एग्जाम्पल आपके बोर्ड पर नजर आ रहा है। यहाँ पर ये एक एस कक्षक है, ठीक है बेटा, बिल्कुल। और ये कौन सा है, पी एक्स कक्षक। ये आपस में क्या आएंगे, आपस में नजदीक आएंगे और इनमें क्या होगा, आकर्षण होगा। आकर्षण होकर ये ओवरलैपिंग करके क्या कर देंगे, एक कक्षक का निर्माण कर देते हैं। कैसे, जरा ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे। देखो आपके सामने एक एस कक्षक है और एक पी कक्षक है, ठीक है। ये आपस में ओवरलैपिंग करेंगे तो क्या बनेगा, एक कक्षक बड़ा और एक छोटा। क्यों? क्योंकि ये तो पी है और ये एस का पार्ट है, दोनों जुड़ गए तो एस पी बन गया। अब ऐसे कितने कक्षक बने, दो, यानी कि एक ऐसा ही कितना बना, दूसरा। अब ये आपस में, अब ये आपस में क्या करते हैं बेटा, ये दूसरा, ठीक है। अब ये आपस में जुड़ेंगे, ओवरलैपिंग करेंगे, ओवरलैपिंग की तो ये बन जाता है। और ये कैसी संरचना है, रेखिक संरचना है। और इनके बीच का कोण कितना डिग्री है, 180 डिग्री। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। और यहीं पर ये अगर आप किस में देखें, क्लोरीन में और किसमें, बेरिलियम में, ठीक है। पी एक्स और पी जेड दोनों ही सिग्मा बंध में भाग ले सकते हैं, लेकिन पी वाई कभी भी नहीं ले सकता क्योंकि वो हमेशा कौन सा बंध बनाता है, पाई बंध बनाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी।
चलते हैं आगे, आता है sp2 संकरण। sp2 संकरण क्या होता है, जिसमें एक s व दो p कक्षक पर, परस्पर क्या करते हैं, संकरण बनाने में भाग लेते हैं। तो एक s दो p ऑर्बिटल तीन समतुल्य हाइब्रिड कक्षक बनाकर sp2, sp2, sp2 तीन कक्षक बनाएंगे। ये क्या होंगे, sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल आकार में sp हाइब्रिड ऑर्बिटल से बड़े होते हैं। sp2 इनका आकार बड़ा होता है किसकी तुलना में, sp की तुलना में। ठीक है, हाइब्रिड ऑर्बिटल थोड़े छोटे होते हैं प्रत्येक sp2, लेकिन sp3 छोटे होते हैं। sp2 हाइब्रिड ऑर्बिटल में वन तिहाई या 33.33 s करेक्टर और दो तिहाई p करेक्टर होते हैं, BF3, BCl3, BH3 आदि। क्लियर? चलते हैं एक नजर एग्जाम्पल पर। सामने बोर्ड पर एग्जाम्पल दिया गया है बेटा, जिसमें आपको एक एस कक्षक नजर आ रहा है और उसके बाद में दो पी कक्षक। ये क्या है, ये तो इसने सीधा ही बना दिया, लेकिन ये होता है एस, ये होता है क्या, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। सही है। तो यहाँ पर आपने एस और पी कक्षक जब बनाए तो ये आपस में इसके साथ जुड़ेंगे। अब जुड़ते हैं तो जरा ध्यान देंगे, ये रहा पी कक्षक और यहाँ पर रहे क्या, इसके साथ क्या जुड़ गया, एक एस और ये एस, दोनों जुड़ गए। आपस में मिलकर क्या बना, आपस में मिलकर क्या बना बेटा, अपने पास तीन कक्षक थे ना, एक दो और तीन, sp2, sp2 और sp2 बन गए। तो ये रहा आपके पास, क्लियर। अब आपके पास में ये रहा पी जेड, जुड़ गए। तो ये आपस में कौन सा बंध बना रही हैं, सिग्मा बंध। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। तो इस प्रकार क्या होता है, ये जब तीनों जुड़ जाते हैं तो ये इस प्रकार की संरचना बन जाती है। बात समझ में आ गई होगी तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 फटाफट। तो ये था आपका संकरण के दो पार्ट आज क्लियर हो गए हैं। sp3 संकरण तो आप सब जानते हैं, संकरण क्या होता है। संकरण वह प्रक्रिया है जिसमें दो या दो से अधिक कक्षक क्या करते हैं, भिन्न भिन्न ऊर्जाओं वाले व भिन्न भिन्न क्या आकृति वाले परस्पर संयोजित या अतिव्यापित अतिव्यापन करके समान ऊर्जा व समान आकृति के नए कक्षकों का निर्माण करते हैं। निर्मित नए कक्षकों को संकर, संकरित कक्षक तथा इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं बेटे, संकरण कहते हैं। क्लियर है बात, कोई दिक्कत भी नहीं है। लेकिन जब sp3 की बात कर रहे हैं तो क्या होगा, जब एक एस व दो तीन पी कक्षक भिन्न भिन्न ऊर्जा व भिन्न भिन्न आकृति के कक्षक परस्पर अतिव्यापन करके ऊर्जा का पुनर्वितरण करके नए कक्षकों का निर्माण करते हैं, या यूं कहूं नए sp3 संकरित कक्षकों का निर्माण करते हैं, तो उन्हें sp3 संकरित कक्षक और इस प्रक्रिया को sp3 संकरण कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी से जल्दी फटाफट। अरे बातें नहीं करो भाई, क्लास पे ध्यान दो। समझ आई परिभाषा? तो एक नजर परिभाषा पर। संकरण में परिभाषा क्या कह रही है? परिभाषा कह रही है, परिभाषा आपकी कह रही है क्या? परिभाषा क्या कह रही है भाई? परिभाषा कह रही है इस संकरण में एक एस और तीन पी कक्षक, एक एस कक्षक, तीन पी कक्षक आपस में मिलकर समतुल्य ऊर्जाओं और समान आकार के sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स बनाते हैं, यानी संकरित कक्षक बनाते हैं। ओके, ये चार sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स, इनके बीच का बॉन्ड एंगल हमेशा क्या होगा बेटे? 109 डिग्री 28 डैश। कैसे होगा ये हम अभी डिस्कस करेंगे, कैसे अरेंजमेंट होता है वो भी मैं अभी समझाऊंगी। ओके, के कोण से अलग किए गए हैं टेट्रा, टेट्राहेड्रोन के चार, यानी कि चतुष्फलकीय के चार कोनों की ओर निर्देशित होते हैं। sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स में जो एक चौथाई भाग एस का यानी 25% एस लक्षण होते हैं, थ्री बाई फोर यानी कि पी करेक्टर उपस्थित होते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई? यस और नो? क्योंकि यदि आप sp3 लिख रहे हैं तो चार है ना, 25 25 25, इसमें से एक भाग क्या है एस का और तीन भाग किसका है, पी का, राइट। तो संकरण का नाम क्या हुआ, sp3। और आपके पास जो कक्षक बनेंगे, कितने कक्षक भाग ले रहे हैं बेटा, एक और तीन, कितने कक्षक, चार कक्षक, और चारों का नाम क्या होगा, sp3, sp3, sp3 और sp3। आप में से कई बच्चे सोच रहे होंगे कि ये कैसे हुआ मैडम। वैसे तो मैंने आपको लास्ट वन क्लास में एसपी और sp2 संकरण समझा दिया था, पर फिर भी मैं यहाँ भी समझाऊंगी ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। ओके, चलूं आगे। चलिए जी, देखो जरा स्ट्रक्चर क्या कह रहा है। देखो बेटा, अपने पास क्या है, एक एस कक्षक है। सभी बच्चे ध्यान देंगे, क्या है अपने पास बेटा, क्या है, एक एस कक्षक है, एक आपके पास पी तीन कक्षक है। यस और नो, जल्दी बताओ, है ना तीन कक्षक। आप इनकी स्ट्रक्चर को भी क्लियर क्लियर बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बात समझ आनी चाहिए। यानी आप एक तो बनाएंगे पी एक्स, आप बनाएंगे पी वाई और आप बनाएंगे एक ऐसा पी जेड कक्षक। क्यों? क्योंकि अगर एक एक्सिस की बात करूं तो ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। तो यहाँ पर क्या है एस, फिर यहाँ पर क्या है वाई, फिर यहाँ पर क्या है जेड। समझ में आ गए? तीनों क्लियर हो गए, सबको क्लियर हो गए। तो बात पता चल गई, टेढ़ा है तो क्लियर। अब आ जाइए जी, चलते हैं आगे। अब अपने को क्या करना है, अब अपने को इन तीनों को जोड़ना है। जब आप तीनों को जोड़ेंगे, जब आप तीनों को जोड़ेंगे तो चारों को जोड़ने पर चार कक्षक बनेंगे, राइट। और जब वो बनेंगे तो इस एस के साथ में इस तरह से क्या होगा, ये एस, एक ऐसे और एक क्या बनेगा, टेढ़ा। दिखाई दे रहा है सबको? यस और नो, जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी जल्दी। तो इन सबको यदि मिक्स किया जाए तो अपने पास कितने कक्षक, एक दो तीन और एक चार, यानी कि ऐसी एक बड़ी और एक छोटी चार पालियां बनेगी। ऐसी कितनी बनेगी? चार। और चारों किस तरह जुड़ेगी? इसी तरह जुड़ेगी। देखना जरा सभी बच्चे एक बार ध्यान से, एक दो तीन और ये चार, राइट। बात समझ में आ गई होगी। तो ये आपकी जो स्ट्रक्चर बनी है ये कैसी बनी है, एस पी थ्री संकरित कक्षकों से मिलकर बनी हुई एक चतुष्क फलकीय संरचना है, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके क्लियर। तो ऐसी स्ट्रक्चर आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रही है। देखो दिख रहा है ना, बीच में एस और उसके बाद में क्या है, तीन पी कक्षक है, परस्पर मिलकर क्या कर रहे हैं, एस पी थ्री। अब इनके मध्य का जो कोण है बेटा वो कितना बताया गया है, वो इनके मध्य का जो कोण है बेटा वो बताया गया है एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस डैश, जो कभी बदलता नहीं है। किसी भी मॉलिक्यूल की यदि एस पी थ्री या यूं कह दूं चतुष्फलकीय संरचना है तो उसका जो क्या, उसकी जो बॉन्ड एंगल होगा वो सदैव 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 क्या होगा, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस डैश होगा। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, ओके डन। बिल्कुल जी बिल्कुल, सबको समझ में आ गया, बिल्कुल। चलूं आगे, ओके।
फटाफट उतार लीजिए जल्दी से। अब चलते हैं अपन अगला संकरण। अगला संकरण है बेटा क्या? sp3d संकरित कक्षक। अब आपके पास डी कक्षक आ चुका है। आप सबको पता है ना कि डी में कितने कक्षक होते हैं बेटे? पांच। कौन कौन से होते हैं पांच कक्षक डी में? आप सबको पता होना चाहिए। आपको एस का तो पता है, आपको पी एक्स, पी वाई और पी जेड भी पता है। अब D X square, D Y square, D Z square, right. एक बार जरा ध्यान देंगे कि यहाँ पर जो आप लिख रहे हैं, ये देखो पी एक्स, पी वाई, यहाँ मैं लिख दे रही हूँ S, P X, P Y, P Z, okay. फिर आता है D, D X Y, D Y Z, D Z X, right. और आता है D X square Y square और डी जेड स्क्वायर। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। डी में पांच कक्षक होते हैं, पी में तीन और एस में एक। अब जब एस और पी तो क्लियर है, यानी ये तो पूरे के पूरे भाग लेंगे ही लेंगे, उसके साथ ही यदि डी कक्षक जुड़ जाता है तो वहां पर आ जाता है कौन सा संकरण, sp3d या sp3d2। लेकिन हम अभी चर्चा किस पर कर रहे हैं, sp3d पर चर्चा कर रहे हैं। ओके, बात समझ आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम जल्दी से। ओके, चलिए जी परिभाषा की ओर। क्या होता है संकरण? वही एक एस तीन पी एक डी कक्षक भाग लेके एस पी थ्री संकरण संकरित कक्षक बनाता है। हाइब्रिड यानी संकरित कक्षक जो त्रिकोणीय द्विपिरामिडल। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि sp3d की संरचना कैसी होती है। त्रिकोणीय द्विपिरामिड, जरा ध्यान देंगे सभी बच्चे। त्रिकोण का मतलब होता है एक, दो और तीन, ये त्रिकोण हो गया ना, हाँ या ना, जल्दी बताओ। द्विपिरामिड, पिरामिड का मतलब होता है ये इस तरह से। अगर आपके पास में त्रिकोण है, ठीक है, और एक ही है तो क्या बोलोगे, त्रिकोणीय पायरामिडल या पायरामिडल, राइट। और वहीं पर यदि दोनों तरफ इस तरह सीधी लाइन खड़ी दिखाई देती है तो द्विपिरामिडल बोल जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, अब इसमें कहते हैं कि PCl5 का निर्माण कैसे कर सकते हो।
तो कहा कि सबसे पहले तो अपने पास संकरण जब भी किसी का ज्ञात करते हैं तो उसमें केंद्रीय परमाणु को देखा जाता है, केंद्रीय परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास और उसी की संयोजकता कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की चर्चा की जाती है। वहां पर इलेक्ट्रॉन की जो कमी है उसके साथ जुड़े हुए जो तत्व होते हैं वो उन इलेक्ट्रॉनों को पूरा करते हैं, उन खाली कक्षकों को पूरा करते हैं इलेक्ट्रॉन देकर, और उसके बाद में एक नए कक्षक का निर्माण कर देते हैं। तो यहाँ पर फास्फोरस जो है उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखाया गया है N S two, two S two, two P six, three S two, three P three, right. बंधन निर्माण की शर्तों के तहत थ्री एस इलेक्ट्रॉन अयुग्मित हो जाते हैं और एक इलेक्ट्रॉन रिक्त three D Z square, right, three D Z square कक्षक में पदोन्नत हो जाता है। फास्फोरस की ग्राउंड स्टेट या उत्तेजित अवस्था का विन्यास नीचे दिखाया गया है। कैसे, जरा एक बार नजर डालेंगे। सामने स्क्रीन पर आपको एक परफॉर्मा दिया गया है, सभी बच्चे ध्यान से देखेंगे, राइट। ऐसा संकरण में बनाना जरूरी है जब आपके पास कोई भी हो। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि एस पी थ्री डी हो तभी बनाओ, मैं कह रही हूँ S P, S P two, S P three कोई सा भी हो तब भी आपको ये डायग्राम बनाना आना चाहिए, सभी बच्चों को आना चाहिए, राइट। तो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपने पास जो फास्फोरस है या अदर कोई भी तत्व है उस तत्व का आपको बाह्यतम कक्ष को दिखाना है, राइट। तो आप सबको पता है कि बाह्यतम कक्ष कौन-कौन से हैं, जरा ध्यान देंगे। अपने पास थ्री एस और थ्री पी बाह्यतम कक्ष है। थ्री एस थ्री पी के बाद में क्या आएगा, थ्री डी। हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। बिल्कुल जी बिल्कुल। तो अपन देखते हैं कि अपने पास ग्राउंड स्टेट जो हो रही है उसके अंदर अपने पास क्या है बेटा, थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी। क्लियर, ठीक है। अब आपके पास में एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, थ्री एस में दो और थ्री पी में तीन, तो हमने भर दिया दो और तीन। अब जब उत्तेजित अवस्था आती है, उत्तेजित अवस्था का मतलब होता है युग्मित इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो अयुग्मित हो जाना, यानी अगर आपकी पास में युग्मित इलेक्ट्रॉन है और आपने एनर्जी दी तो वो फटाफट एक्साइटेड होकर उच्चतम कक्षाओं में चले जाएंगे, भले ही ऊर्जा खत्म होने के बाद वापस अपनी स्थिति में आ जाए, बट एक बार तो चले ही जाते हैं, राइट। तो इन्होंने कहा कि यहाँ से क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर यहाँ आ जाता है, तो इस प्रकार का विन्यास बन जाता है। अब आपके पास में एक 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 इलेक्ट्रॉन तो है, कितने कक्षकों में है, एक एस, तीन पी और एक डी कक्षक है। तो संकरण क्या बन गया? Sp3d। अब अपने पास एक एक ही है, इनको क्या करना पड़ेगा? युग्मित, क्योंकि हर कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन रहते हैं। तो आपके पास इनको युग्मित करने के लिए कितने कक्षक? पांच। क्या क्लोरीन जो है वो अपना एक एक इलेक्ट्रॉन दान करके इनके साथ साझा कर लेते हैं। पांचों क्लोरीन जो है, उन पांचों क्लोरीन का जो कक्षक होगा, आप अगर देखना चाहें तो यहाँ पर अपन चेक कर सकते हैं कि अपने पास क्लोरीन की यदि बात करूं तो क्या होता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five, right. तो इसमें क्या होता है, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। तो एक्स में दो, ये तो जेड में है ना, सबका, सबके जेड में एक एक इलेक्ट्रॉन खाली है, तो ये एक एक इलेक्ट्रॉन इनके ट्रांसफर, यानी इसका पी जेड कक्षक क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन दान कर रहा है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, सबका क्लियर। अब आ जाओ, अब अपने पास पांच कक्षक है तो संरचना कैसी हो सकती है, त्रिकोणीय द्विपिरामिडल। क्लियर, बात समझ में आ गई? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी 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 बताइए। एस एफ क्या P C L five, S F five भी हो सकता है यहाँ पर। ओके, चलूं आगे, डन, चलते हैं आगे। लास्ट संकरण का प्रकार कौन सा है बेटे? S P three D two, right. अब S P three D two क्या, एक एस, तीन पी और डी कक्षक के दो भाग आ गए। परिभाषा पर नजर डालते हैं। परिभाषा कह रही है कि इस प्रकार के संकरण में एक एस, तीन पी और दो डी ऑर्बिटल आपस में मिलकर छह समान S P three D two hybrid orbitals बनाते हैं। ये छह कक्षाएं एक अष्टफलक के कोनों की ओर निर्देशित है और आंतरिक कक्ष में एक दूसरे से 90 डिग्री एंगल पर स्थित है। अब इन्होंने कहा वहां पर अगर आप बात करें जैसे एस पी थ्री डी थी तो वहां पर बॉन्ड एंगल अलग-अलग होता है, वैसे ही S P three D two में भी बॉन्ड एंगल अलग-अलग होंगे, राइट। लेकिन इनकी आकृति कैसी होगी, अष्टफलकीय। कैसी होगी बेटा इनकी आकृति? अष्टफलकीय होती है। फॉर एग्जाम्पल यदि आप एस एफ सिक्स की बात करें तो आप देखेंगे कि इनके बाह्यतम कक्ष में जो इलेक्ट्रॉन है वो कितने हैं, छह हैं, राइट। तो अपन इसको देख सकते हैं उत्तेजित अवस्था में चेंज हो जाते हैं और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जो है बाद में क्या हो जाते हैं, युग्मित हो जाते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट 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 लिख दीजिए यस मैम।
जल्दी से जल्दी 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 जल्दी। क्लियर है भाई? बिल्कुल जी बिल्कुल क्लियर तो होना ही था। आगे चलते हैं। अब देखो ये रही स्ट्रक्चर। सिमिलरली वही ग्राउंड स्टेट जब होती है उस समय थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी ले लो, ठीक बात है। उसके बाद एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है कि ये अयुग्मित हो जाते हैं, युग्मित इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाते हैं, उच्चतम ऊर्जा कक्षकों में चले जाते हैं, चले गए, सब क्या हो गए, अयुग्मित। अब ये अयुग्मित परस्पर मिलकर के क्या बना देते हैं, कितने संकरित कक्षक बनाएंगे, छह संकरित कक्षक बनाएंगे। ये रहे छह संकरित कक्षक आपको नजर आ रहे हैं, और छह के छह में एक एक इलेक्ट्रॉन कौन देगा, फ्लोरीन देगा। अब फ्लोरीन का कौन सा कक्ष देगा, फ्लोरीन का भी टू पी जेड कक्षक ही भाग लेता है, क्योंकि इसके पास ही एक इलेक्ट्रॉन क्या है, रिक्त है। बात समझ में आ गई, बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। और इसकी स्ट्रक्चर जो है वो अष्टफलकी हो गई। अगर अपन डायरेक्टली टू डी में देखें तो ऐसा, लेकिन थ्री डी सिस्टम में यदि आप बात करते हैं तो प्रॉपर आपको इस तरह से नजर आता है। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? ये अष्टफलकीय संरचना नजर आ रही है। जल्दी से बता दो अगर बात क्लियर हो गई है तो यस मैम जल्दी से लिख दीजिए, जल्दी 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 जल्दी। बात समझ आ रही है बेटा? तभी समझ आएगी जब आप क्लास में पूरी तरीके से पूरा ध्यान देंगे। अगर बीच-बीच में बातें करोगे दोस्तों से तो ध्यान डाइवर्ट हो रहा है ना। और साइंस के स्टूडेंट को तो कहते हैं कि उसकी एकाग्रता ऐसी होनी चाहिए कि उसके सामने उसकी फेवरेट चीज भी रख दी जाए तो भी वो पढ़ते वक्त उसको नजरअंदाज कर दे, ऐसा उसका एकाग्रता होनी चाहिए। तो सोचो कि क्या आप में ऐसा जुनून है? क्या आपकी एकाग्रता ऐसी है? खुद सोचो। हमेशा लोग कहते हैं ना कि मोटिवेशन मोटिवेशन, मैं कहती हूँ कि हर व्यक्ति में एक सेल्फ मोटिवेशन होता है, राइट। अगर उसे खुद को मालूम चल जाए कि मैं खुद सेल्फ मोटिवेट हो सकता हूँ तो दुनिया की कोई भी ताकत उसे हरा नहीं सकती है। लेकिन हम इन चीजों को देखते ही नहीं है, जानते ही नहीं है, राइट। तो सोचो बेटा, बातें नहीं करो, यहाँ ध्यान दो पढ़ाई में। क्लियर? संकरण खत्म हो चुका है। नाउ हम पढ़ेंगे अब आगे अपना अगली थ्योरी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है, और वो थ्योरी क्या है आपकी, वेस्पर थ्योरी, संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, जिसे अपन कहते हैं valence shell electron pair repulsion सिद्धांत या theory. Valence shell electron pair repulsion theory, ये क्या कहना चाहता है?
ये कुछ नहीं कहना चाहता। आपने अब तक क्या पढ़ा? आपने पढ़ा संकरण, और संकरण में क्या था कि अपने पास अयुग्मित इलेक्ट्रॉन थे और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन को हमने दूसरे तत्व से इलेक्ट्रॉन लेकर हमने क्या किया, उन्हें युग्मित किया और युग्मित करके उनमें क्या कर लिया, अपन ने एक ज्यामिति को सेट कर दिया। ठीक बात है, कोई बात नहीं, ज्यामिति बन गई। लेकिन अगर किसी भी यौगिक में, किसी यौगिक में उपस्थित जो तत्व है, उपस्थित जो तत्व है उसके अंदर केंद्रीय, उसमें यदि क्या हो, लोन पेयर हो, इलेक्ट्रॉन युग्म हो, तो वहां पर इलेक्ट्रॉन युग्म में इलेक्ट्रॉन के मध्य प्रतिकर्षण होगा और प्रतिकर्षण के कारण उनकी जो निश्चित ज्यामिति है उनमें क्या आ जाता है, परिवर्तन आ जाता है। और यही परिवर्तन कैसा आएगा, कितना बॉन्ड एंगल घूमेगा, कितना बॉन्ड एंगल कम होगा या ज्यादा होगा, ये सब किसने बताया, वेस्पर थ्योरी ने बताया। ये बात समझ में आ गई तो फटाफट बता दीजिए यस मैम, यस और नो, जल्दी जल्दी जल्दी। यानी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन युग्मित होकर के संरचना निश्चित बनाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, संकरण में होता है। लेकिन वही संकरण में यदि किसी भी केंद्रीय परमाणु के पास लोन पेयर हो तो क्या वो स्थिति वैसी ही रहेगी, क्या उसकी ज्यामिति ठीक वैसी रहेगी जो पहले है, या चेंज हो जाती है? तो इसके लिए क्या थ्योरी का निर्माण किया गया जिसे वेस्पर थ्योरी के नाम से जाना जाता है, इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके जी, ओके, क्लियर है तो फटाफट उतार लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, ऐसा आपको कोई नहीं बताएगा। चलिए जी, 1940 में सिडगविक और पॉवेल ने परमाणुओं के संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन युग्म यानी कि लोन पेयर जो होते हैं उनमें प्रतिकारक चरित्र पर आधारित एक सरल सिद्धांत प्रस्तुत किया। न्यूहोम और गिलेस्पी द्वारा आगे विकसित किया गया था। मुख्य अभिधारणाएं निम्नलिखित है। इन्होंने वेस्पर थ्योरी के अंदर क्या-क्या विशेषताएं बताई या कहूँ कुछ मुख्य बिंदु बताए जो इन चीजों को फॉलो होने चाहिए, वो क्या-क्या है जरा एक नजर डालेंगे। अणु का सटीक आकार केंद्रीय परमाणुओं के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जोड़े किस संख्या पर निर्भर करता है? अणु का सटीक आकार यानी अणु की निश्चित ज्यामिति, केंद्रीय परमाणु के चारों ओर इलेक्ट्रॉन, अभी मैंने बताया ना, केंद्रीय परमाणु के वैलेंस सेल के जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन पर निर्भर करता है, राइट। सेकंड, इलेक्ट्रॉन जोड़े में एक दूसरे का प्रतिकर्षण करने की प्रवृत्ति होती है। It's a natural thing. अगर आप समान इलेक्ट्रॉन्स आप देखेंगे तो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन में तो प्रतिकर्षण ही होगा भाई। इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच आकर्षण होता है तो वो प्रतिकर्षण होता है क्योंकि वे केंद्रीय परमाणु के आसपास मौजूद होते हैं और इलेक्ट्रॉन बदलकर नकारात्मक रूप से चार्ज हो जाते हैं। जैसे ही प्रतिकर्षण होता है तो आवेश बढ़ जाता है। क्लियर? आगे चलते हैं। अगला पॉइंट कहता है कि जो इलेक्ट्रॉन के जोड़े हैं, नहीं लोन पेयर है, उस स्थिति में लेने का प्रयास करते हैं जिससे उनके बीच क्या हो, प्रतिकर्षण या घर्षण कम हो सके। यानी इलेक्ट्रॉन युग्म अगर आपके पास है तो वो इलेक्ट्रॉन युग्म जो है वो किसी को देने का प्रयास करते हैं ताकि उनमें प्रतिकर्षण कम हो सके, राइट। और उन्हें हमेशा इस तरह अरेंज करो कि वो किसी कक्षक के अंदर प्रवेश ना कर सके। वैलेंस सेल यानी संयोजकता कोश को अधिकतम दूरी पर रखे गए इलेक्ट्रॉन जोड़े के साथ एक गेले गोले के रूप में विकसित किया जाता है। अपन नहीं दिखाते हैं इसे बाह्यतम कक्ष को एक गोले के रूप में, यस और नो, बात समझ में आई है ना? अपन इसी तरह दिखाते हैं तो एक गोले के रूप में उन्हें अभिविन्यासित कर दिया जाता है। ठीक सा, जल्दी जल्दी आ जाओ। लास्ट पॉइंट कह रहा है कि एक क्या बेटा, एकाधिक बंधन को इस तरह से माना जाता है जैसा कि यह एक एकल इलेक्ट्रॉन जोड़ी है और इलेक्ट्रॉन जो पेयर में है उन बंधन का निर्माण करते हुए एकल जोड़े के रूप में होते हैं। ये कह रहे हैं कि एक से अधिक यदि बॉन्ड है तो वहां पर एक को जोड़े के रूप में माना जाएगा, दूसरे को दूसरा जोड़ा, यानी दो दो इलेक्ट्रॉन का समूह बांधकर ही बोला जाता है। अब एग्जाम में कैसे आएगा, थ्योरी तो समझ में आ गई, कुछ नहीं है थ्योरी में तो इतना ही है कि केवल वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन को देखना है, अगर लोन पेयर है तो उन्हें प्रतिकर्षण ना हो, ऐसी स्थिति में उन्हें अभिविन्यासित कर दो, और किसी को दान करना है तो वो ऐसा का ऐसा ही लोन पेयर किसी के अंदर ट्रांसफर हो जाता है। चलूं आगे, ओके डन। अब आपके सामने स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है, सबको आ रहा है कि नहीं? यस। अब देखो बेटा, लोन पेयर किसी के अंदर छह लोन पेयर है, इलेक्ट्रॉन पेयर कितने हैं? छह, राइट। अब अपने को उनको अलग-अलग तरीके से देखना है, कैसे? ऑक्टा छह अपने पास बॉन्ड पेयर यानी कि इलेक्ट्रॉन अपने पास छह, छह बॉन्ड पेयर और जीरो लोन पेयर, पांच बॉन्ड पेयर एक लोन पेयर, चार बॉन्ड पेयर दो लोन पेयर, तीन तीन दो और चार। ठीक है, ये बात तो समझ में आ गई। कैसे? अगर किसी के पास में क्या है, बॉन्ड पेयर है, यानी कि छह बॉन्ड पेयर, यानी एक दो तीन चार पांच और छह बंद है, जिनमें दो दो इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, तो बॉन्ड पेयर हो गया। यस और नो? दो दो इलेक्ट्रॉन सब में है, तो इलेक्ट्रॉन तो हो गए बारह और पेयर कितना हो गया, छह। ठीक बात है, छह के छह बंद हो रहे हैं, यानी बारह के बारह इलेक्ट्रॉन बंद बनाने में भाग ले रहे हैं, तो लोन पेयर है ही नहीं। अगर बारह में से कितने, दस इलेक्ट्रॉन बंद बनाते हैं, कितने, पांच बना लिए, ये चार बंद बना रहे हैं, ये तीन बंद बना रहे हैं, ये दो बंद बना रहे हैं, बाकी कहाँ गए? जो छह बंद बन रहे थे उसमें से पांच बन रहे हैं, यानी दो इलेक्ट्रॉन कहाँ हैं, वो बंद बनाने में भाग नहीं लेते। जो बंद बनाने में भाग नहीं लेते उन्हें लोन पेयर कहा जाता है। तो स्थिति क्या हो जाएगी वहां पर, अगर इलेक्ट्रॉन <clears throat> जैसे ये तो फ्री है और ये बंद में है। अब आपको एक दिमाग लगाने वाली बात है, क्या कि प्रतिकर्षण कहाँ कहाँ होता है, जरा सभी बच्चे ध्यान देंगे। अगर लोन पेयर की बात करूं, बॉन्ड पेयर की बात करूं, तो आप देखेंगे कि लोन पेयर लोन पेयर के बीच में प्रतिकर्षण सबसे ज्यादा, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर के बीच में कम, और बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर के बीच में प्रतिकर्षण बिल्कुल ही कम होता है। क्यों, कैसे याद रहेगा, ध्यान दो। घर में दो भाई हैं, ठीक है, दो नहीं यूं कह दो, हाँ दो भाई है, ठीक है, दो भाई है। एक भाई तो क्या कर रहा है, ऑफिस जा रहा है, और दूसरा भाई भी ऑफिस जा रहा है, ठीक है। सुबह जाते हैं, रात को आते हैं, उनमें झगड़ा होगा? बोलो ना, होगा क्या झगड़ा? होगा नहीं, उन्हें टाइम ही नहीं है बात करने का ही, झगड़ा तो दूर की बात है। तो वो दोनों भाई क्या है, काम में बिजी हैं, बिजी है ना, तो बॉन्ड पेयर, राइट, दोनों बिजी हैं तो बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में, राइट। अब उनमें से एक भाई जब तक नौकरी में था तो प्रतिकर्षण सबसे कम, लड़ाई होती नहीं थी। अब एक भाई ने नौकरी छोड़ दी तो वो ठाला हो गया, हाँ या ना? अब वो कोई काम नहीं करता, अकेला रहता है, लोनली, और दूसरा बेचारा बिजी है, तो वो जो खाली बैठा है वो आने का इंतजार करेगा, पूरे दिन बातें इकट्ठा करेगा कि इसने ये नहीं किया, इसने ये नहीं किया, आज आने दे उसको, मैं ये बात कहूंगा, राइट ना। तो ये क्या करेगा, झगड़ा तो करेगा, पर दूसरा बेचारा थका रहा आदमी, वो तो कहेगा तू कह ले भाया जो तुझे कहना है कर ले, जो तुझे करना है, अपने तो चले, राइट। तो इसका मतलब थोड़ी देर झगड़ा होगा, उसके बाद में खत्म, यानी प्रतिकर्षण थोड़ा सा कम होगा। क्लियर। वहीं पर अगर दोनों भाइयों ने ही नौकरी छोड़ दी, दोनों ही कोई काम नहीं कर रहे हैं, अब तो भाई साहब हर दिन क्या होता है, महायुद्ध होता है। हर दिन क्या है, झगड़ा है, हर दिन युद्ध होते हैं, राइट। तो वहां पर क्या हुआ, दोनों ही ठाले हैं ना, तो दोनों ही क्या कर रहे हैं, अत्यधिक झगड़ा कर रहे हैं। अत्यधिक क्या हो रहा है, प्रतिकर्षण हो रहा है। बात समझ में आ गई होगी। तो इस प्रकार कहा गया कि जब लोन पेयर बढ़ते जाते हैं तो प्रतिकर्षण बढ़ता जाता है और प्रतिकर्षण बढ़ने की वजह से आकृति में बदलाव आ जाता है। यहाँ पर ये प्योर ऑक्टाहाइड्रल है, लेकिन जैसे ही लोन पेयर आया तो क्या बन गया, स्क्वायर पायरामिडल। स्क्वायर पायरामिडल मतलब केवल एक ही डंडी है, स्क्वायर का मतलब तो ये हो ही गया ना, जबकि पायरामिडल में केवल एक डंडी, द्विपायरामिडल तो दो डंडी, राइट। अब यहाँ पर ये केवल दोनों लो, दो लोन पेयर आ गए तो दोनों तरफ। अब लोन पेयर को देखो कहाँ कहाँ विन्यासित कर रहे हैं, लोन पेयर को अल्टरनेट विन्यासित कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि इनमें प्रतिकर्षण ज्यादा है, इसलिए झगड़ा ना करें तो एक को नानी के पास भेज दिया, एक को दादी के पास भेज दिया, दोनों भाइयों को अलग अलग कर दिया, क्योंकि दोनों ही कुछ काम नहीं कर रहे हैं और काम नहीं कर रहे हैं तो झगड़ा कर रहे हैं, तो एक को दादी के पास रखो, एक को नानी के पास छोड़ दो, राइट, झगड़ा खत्म। तो दोनों को विपरीत डायरेक्शन में भेज दिया ना, तो इसलिए क्या हो गया, इनमें प्रतिकर्षण कम हो गया, स्थिति क्या हो गई, स्क्वायर प्लेनर। उसके बाद में यदि क्या हो गया, तीन लोन पेयर आ गए तो क्या हो गया, टी शेप, क्लियर। और यदि अब क्या हो गया, चार लोन पेयर आ गए तो क्या हो गया, लीनियर। बात समझ में आ गई, लोन पेयर की वजह से स्थितियां क्लियर हो गई, इसीलिए वेस्पर थ्योरी आई थी कि अगर लोन पेयर आ जाए तो क्या स्थितियां बदल जाती है, यस यस, स्थितियां बदल जाती है और संरचना में परिवर्तन आ जाता है। अगर बात समझ में आ गई राजा तो फटाफट बता दीजिए, फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 फटाफट लिखो जल्दी से। ओके जी ओके, चलते हैं आगे।
इसी प्रकार आपके पास मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं जिनमें नंबर ऑफ लोन पेयर एक हो, नंबर ऑफ बॉन्डिंग पेयर्स चार, तीन, पाँच, चार, ठीक है, और लोन पेयर देखो दो, एक, दो, ठीक है। ए बी फोर ई यानी one lone pair, E two मतलब दो lone pair, one lone pair, दो लोन पेयर, यानी बॉन्डिंग मॉलिक्यूल्स जो हैं वो किस तरह से अरेंज है, दिखाई दे रहा है? जल्दी बताओ, यस और नो, हाँ या ना। सही है, चार और एक पांच, राइट, तीन और एक चार, तीन, दो और एक तीन, तीन और एक चार। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पर स्ट्रक्चर जो है वो बदल रहे हैं, दिखाई दे रहा होगा सबको, यस और नो, जल्दी बताओ। ये ऑक्टाहाइड्रल नहीं है, अब ये स्क्वायर प्लेनर है। ये कैसा है, क्या है ये? स्क्वायर पायरामिडल है, राइट? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। ये कैसा है? आपके पास टी शेप है, राइट? क्यों, क्यों है? क्योंकि लोन पेयर जब आता है तो वो कभी भी बंध को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, वो उसकी संरचना में भाग नहीं लेता है। उसकी उपस्थिति केवल इसलिए है कि उसमें दिखाया जा सके कि ये बंध खाली है। ओके, क्लियर जी, क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट आप लिख दीजिए यस मैम। कई बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है तो प्लीज बच्चों ये अच्छे से याद कर लेना, एग्जाम्पल्स भी याद कर लेना ताकि आपको बात क्लियर हो जाए। एग्जाम में पक्का इनमें से एक क्वेश्चन 101% आएगा, आप अभी लिख लें, नोट कर लें, आएगा ही। इलेवेंथ वालों बी केयरफुल, जो जो क्लास में बताया जा रहा है अगर आपने उसको ध्यान से पढ़ लिया तो आपका यदि हाफ ईयरली का पेपर 70 नंबर का होता है, 70 मार्क्स का होता है, तो मैं कह रही हूँ 70 में 70 कंफर्म आ जाएंगे। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप इन चीजों को ध्यान से पढ़ें जो मैं पढ़ा रही हूँ। चलें, ओके डन, चलते हैं आगे। अगली थ्योरी है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, क्या है? आणविक कक्षक सिद्धांत, अमोटी। अमोटी हमने कल पढ़ी थी वीबीटी, जहां परमाणु कक्षक परस्पर मिलते हैं तो उनमें क्या होता है, बाह्यतम कक्ष और नाभिक के मध्य आकर्षण होता है और बाह्यतम कक्ष बाह्यतम कक्ष के मध्य प्रतिकर्षण होता है, और वो आपस में जुड़ करके परस्पर ओवरलैपिंग करके क्या कर लेते हैं, एक नए कक्षक का निर्माण कर लेते हैं। अब अमोटी क्या है? अमोटी का मतलब है कि कौन सा मॉलिक्यूल, कौन सा एटम मॉलिक्यूल बना करके वो मॉलिक्यूल फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा। क्या कहना चाहती है मैडम, थोड़ा क्लियर बोलो। ठीक बात है, जरा ध्यान से सुनना कि अगर मैं अमोटी की बात करूं तो अमोटी जो होती है वो ये बताती है कि कौन सा अणु जो है वो क्या होता है, स्थायी होता है, और कौन सा अणु स्थायी नहीं होता है।
क्लियर? अमोटी थ्योरी बस इसी पर निर्भर करती है। बस यही बात आपको यहाँ पर समझनी है कि, और यहाँ पर एक बात और बच्चों, इलेवेंथ में आपके पास केवल होमोजीनस अणु है, यानी कि समान नाभिकीय अणु है, सम नाभिकीय अणु है, विषम नाभिकीय अणु नहीं है। यानी CO2, H2O इस तरह के मॉलिक्यूल का अमोटी आपको नहीं बनाना है, आपको O2, Cl2, B2, Be2 ये सब बनाकर देखना है। डन, क्लियर हो गई बात? तो फटाफट जल्दी से यस मैम लिख दो और मैं चलती हूँ आगे। ये क्या है, एक नजर उस पर। आणविक कक्षीय सिद्धांत 1932 में एफ एंड और आर एस मुलिकेन द्वारा विकसित की गई थी। एमओटी थ्योरी किसके द्वारा, सिद्धांत किसके द्वारा विकसित थी? मुलिकेन द्वारा। और एमओटी के अनुसार एक अणु को घटक परमाणुओं से काफी अलग माना जाता है। एक अणु का निर्माण करने वाले परमाणुओं से संबंधित सभी इलेक्ट्रॉनों को सभी नाभिकों के प्रभाव में पूरे अणु के साथ घूमते हुए माना जाता है। इस प्रकार यह माना जाता है कि एक अणु में परमाणु की तरह ही अलग-अलग ऊर्जा स्तर के कक्षक पाए जाते हैं और इन कक्षाओं को आणविक कक्षाएं कहा जाता है। थ्योरी तो बहुत ही सिंपल है, अगर मैं अपने शब्दों में बोलना चाहूं तो अमोटी में केवल ये बताया जाता है कि कौन से परमाणु के कक्षक या परमाणुवीय कक्षक क्या कर रहे हैं, अणु बनाने में भाग ले रहे हैं। जो बंध बनाने में भाग ले रहे हैं वही क्या करते हैं, अणु का निर्माण करते हैं। और जब वो कर रहे हैं तो उस समय वो एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं, स्थायी है या नहीं, इस बात का भी पता लग जाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। आपके सामने अमोटी थ्योरी को समझाने के लिए एक डायग्राम दिया गया है, सभी बच्चे ध्यान देंगे। जो अमोटी थ्योरी होती है ना बेटा, उसके अंदर क्या होता है, जनरली उसके अंदर साई ए साई बी कक्षक होते हैं, राइट, जिनकी ऊर्जाएं जो होती हैं आपस में बराबर होती हैं, लेकिन जैसे ही इनको वर्गीकृत किया जाता है तो इस तरह की स्ट्रक्चर बन जाती है और एक कक्षक साई ए नीचे और साई बी ऊपर आ जाता है, यानी इनमें प्रतिकर्षण होने की वजह से ऊर्जा स्तर बदल जाता है और कक्षक क्या हो जाते हैं, परस्पर बदल जाते हैं, ऊपर नीचे आ जाते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब जब ये कक्षक की आप बात कर रहे हैं तो इस प्रकार आपको सारे कक्षक बनाने हैं और सारे कक्षक बना करके आपको उसका अमोटी यानी कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाना है। ठीक है, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके, चले ये बात क्लियर हो गई। देखो लिखा है ना साई ए और साई बी दोनों का योग जो है वो सिग्मा बंध दिखा रहा है।
सिग्मा एंटी बॉन्डिंग यानी कि प्रतिबंधी और प्रतिबंधी आणविक कक्षक और आबंधी आणविक कक्षक। ठीक है, बात समझ में आ गई सबको? क्लियर? यस और नो? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। चले तो आ जाइए। अब अपने को डायग्राम बना करके देखने, एग्जाम में क्या आता है। एग्जाम में दो तरह के आते हैं बेटा, एक तो हाइड्रोजन से लेकर नाइट्रोजन तक के तत्व में आ सकता है और ऑक्सीजन से लेकर फ्लोरीन तक। आपको क्या ध्यान रखना है? आपको ध्यान रखना है एक तो कि हमेशा इनमें जो भाग लेने वाले कक्षक हैं वो हमेशा शुरुआत से ही होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं, जैसे अपने पास है लिथियम है, बेरिलियम है, बोरोन है, कार्बन, कार्बन की बात करती हूँ, ठीक है, one S two, two S two, two P four, ठीक है बेटा। अब सी, सी टू में एग्जिस्ट करेगा क्या? तो अपने को दो परमाणु चाहिए, तो एक कार्बन का ये, दूसरे का ये, one S two, two S two, two P four, ठीक है। आपको हमेशा सारे कक्षक बनाने हैं। जो ये कक्षक होते हैं इन कक्षकों को आप स्थिर मान करके इन्हें आप के भी लिख सकते हैं, स्थिर मान सकते हैं, और डायग्राम डायरेक्ट इनका भी बनाया जा सकता है। ओके, चलूं आगे? बिल्कुल जी बिल्कुल, आ जाइए, चलते हैं आगे जल्दी। ओके डन, फटाफट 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 फटाफट। तो आइए, तो अपने को क्या पता होना चाहिए? अपने को पता होना चाहिए यहाँ पर कि अपने पास जो अमोटी थ्योरी है उसके अंदर अपने पास वन एस, वन एस, ये रहा वन एस, ये रहा टू एस और ये रहा टू पी, ठीक है। As similar as one S, two S और टू पी, ठीक है बेटा। एस में क्या होता है? एस में तो केवल कितने कक्षक होंगे बेटा? दो ही कक्षक, ये एक एस का, इस एस का, दो कक्षक हो गए। ये तो है परमाणु और ये भी है परमाणु, ठीक है। अब एस की बात करूं तो इसमें भी क्या होगा? एस तो इसका मतलब है तो एक ही कक्षक ना, तो यहाँ पर भी एक और ये। पर पी की जब बात करती हूँ, जब मैं पी की बात करती हूँ तो पी में कक्षक क्या हो जाते हैं आपके पता है आपको कितने कक्षक होते हैं बेटा? तीन पी कक्षक होते हैं। तो अपने को भी इनको इस तरह से अरेंज करना होगा, ठीक है, अब आ जाइए इस तरह से, ये डबल लेयर में, क्योंकि इनकी ऊर्जा इस तरह इस तरह से बनता है, तो आपको दो नीचे एक ऊपर, दो नीचे और एक ऊपर। हाइड्रोजन से नाइट्रोजन तक हमेशा इस तरह का ही रहेगा। नीचे कक्षक को सिग्मा बंध, sigma anti bonding, sigma one S, sigma one S, sigma anti bonding one S, sigma two S, sigma anti bonding two S. ठीक है, इस पी में क्या होगा, two P X, two P Y, two P Z, sigma, ये सिग्मा तो लगा दो, सिग्मा पाई पाई और ये sigma pi anti bonding two P X, pi anti bonding two P Y और sigma anti bonding two P Z, right. ये आपको याद रखना है, सभी बच्चों को ये चीज याद होनी चाहिए। One S, two S, three S और पी में किस तरह से कक्षक लिखे जाते हैं, यानी हमेशा ध्यान रखो कि वन एस, टू एस जो है इनमें सिग्मा और सिग्मा एंटी बॉन्डिंग होते हैं, राइट। और वहीं पर यदि आप पी की बात करते हैं बेटा, तो सिग्मा नहीं होता, पाई टू पी एक्स होता है, पाई टू पी वाई होता है और pi anti bonding two P X होता है, pi anti bonding two P Y होता है। लेकिन सिग्मा टू पी जेड होता है, sigma anti bonding two P Z होता है। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है ताकि आपको चीजें क्लियर हो जाए। क्लियर बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, जल्दी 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 फटाफट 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 सभी बच्चे लिखेंगे यस मैम। वहीं पर बेटा हमेशा ध्यान रखो, अगर आपके पास बात किसकी आ रही है, अगर आपके पास क्या आ रहा है बेटा, अगर आपके पास आ रहे हैं ऑक्सीजन से फ्लोरीन, तो आपको हमेशा वन एस, टू एस और अपने पास क्या आना चाहिए, टू पी। ओके, तो one S, one S, two S, two S, two P, two P, यहाँ तक तो ठीक है, ये एक एक हो गए बॉन्डिंग एंटी बॉन्डिंग, ठीक है। लेकिन अब क्या होगा, एक नीचे दो ऊपर, दो नीचे एक ऊपर।
पर। जैसे ही ऑक्सीजन पर आप आएंगे तो ये स्थिति बदल जाती है, यहाँ वाली स्थितियां बदल जाती है। तो अमोटी में आपको ध्यान देना है कि आपको इस तरह की रिएक्शंस जो होती है उनको ध्यान करना है कि किस तरह से बंध बनते हैं, अमोटी किस प्रकार से शो की जाती है। बात समझ में आ गई है तो फटाफट लिख देंगे यस मैम। जल्दी से सभी बच्चे लिखेंगे यस मैम, फटाफट फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी जल्दी। ओके, बात क्लियर हो गई तो बिल्कुल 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 चलते हैं आगे। अब आ जाओ बेटा, अब अपन देखते हैं कि अपने पास अपन दो चीजें ले लेते हैं। एक तो अपन देखते हैं किसके लिए बेटा, एक तो अपन देख लेते हैं बेरिलियम के लिए, है ना, और एक अपन देख लेते हैं ऑक्सीजन के लिए। ठीक है, अब अपन बात करें तो सबसे पहले आपको ध्यान करना है कि इसका बेरिलियम अगर बी ई टू में एग्जिस्ट करता है या नहीं, तो आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना है one S two, two S two, right, clear, yes और नो, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर आ गया आपका क्या, यहाँ पर आ गया आपका कौन सा कक्षक, वन एस कक्षक, यस और नो, जल्दी बताओ। Sigma one S, sigma anti bonding one S, one S और यहाँ पर भी वन एस। बेटा यहाँ पर कक्षक है, एस में कितना कक्षक, यानी ये भी बेरिलियम है और ये भी बेरिलियम है। कितने कक्षक है वन एस में बेटा, दो। इसके भी वन एस में दूसरा बेरिलियम लेंगे तो one S two, two S two, ठीक है, इसके भी कितने हैं, दो। टोटल कितना हो गया भाई, चार। भरो भाई, एक दो तीन और चार, कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाओ आगे, अब आता है दूसरा टू एस, तो यहाँ पर भी यहाँ sigma two S, sigma anti bonding two S, यहाँ पर भी वही सेम, क्योंकि दो दो इलेक्ट्रॉन है इनके पास। यस और नो, ये जल्दी बताओ जल्दी। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई। अब ये बनाने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इनका बॉन्ड ऑर्डर निकालना है। बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालते हैं, बंदी कक्षकों के इलेक्ट्रॉन माइनस प्रतिबंधी कक्षकों के इलेक्ट्रॉन बट्टा दो। आ जाओ, बंदी क्या है नीचे, दो और दो चार, चार माइनस दो और दो चार बट्टा दो, चार माइनस चार जीरो बट्टा दो। क्या है आंसर?
किसी भी जीरो में दो का भाग देने पर क्या आता है? जीरो ही रहता है ना। यस और नो जल्दी बताओ। आ गई बात समझ में? यानी कि बी ई टू जो है, बेरिलियम जो है, वो बी ई टू में क्या करता है? एग्जिस्ट करता है। यदि किसी की वैल्यू जीरो, एक, दो, तीन, चार आती है तो वो अणु रूप में एग्जिस्ट करता है, और वहीं पर यदि वो भिन्नात्मक आ रही है तो वो क्या नहीं करता, कभी भी एग्जिस्ट नहीं करता है। क्लियर? बात समझ में आ गई। सेकंड एग्जाम में क्या पूछा जाता है? सेकंड एग्जाम में पूछा जाता है इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे लिखते हैं? हमेशा ध्यान रखो, जैसे ये अरेंज है वैसे ही लिख दो। क्या? Sigma one S, sigma anti bonding one S, sigma two S, sigma anti bonding two S. ये इसका क्या हो गया? इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। क्लियर? ओके जी, ओके। अब चलते हैं ऑक्सीजन के लिए। तो ऑक्सीजन में क्या लिखोगे? वही ऑक्सीजन में क्या आना है आपके पास में? वही ऑक्सीजन पे वही दो कक्षक आने हैं। लेकिन अब थोड़ा सा ध्यान देना, क्योंकि अब आएगा आपके पास क्या बेटा? अब आपके पास आएगा क्या? अब आपके पास आएगा पी कक्षक। यस और नो जल्दी बताओ। बिल्कुल जी बिल्कुल। तो यहाँ पर थोड़ा ध्यान से कक्षकों का निर्माण कर लेना ताकि आपको बात समझ में आ जाए। ओके बेटा, समझ आ रही है तो फटाफट लिख दो यस मैम। जल्दी से सभी बच्चे लिखेंगे, सभी बच्चे लिखेंगे यस मैम। ओके डन। तो ये आ गया वन एस, टू एस, ये आ गया। अब पी कक्षक आ गया है ना, तो अब अपने को क्या करना पड़ेगा, अब यहाँ पर अपने को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक और यहाँ पर दो, यहाँ पर दो और यहाँ पर एक, राइट। वन एस कार्बन के लिए, यहाँ भी वन एस कार्बन के लिए, ठीक है। दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन है, यहाँ भी दो इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो पता ही है ना। और two P two, two P two, two P four, two P four, दो दो चार पाँच छः सात आठ, राइट, एक दो तीन और चार। क्लियर। तो अब इस इलेक्ट्रॉन को यहाँ भर दो, दो दो चार दो छः और कितना हुआ, दो तीन चार पाँच छः सात आठ, चार और आठ। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो ये आ गया आपका क्या, ये sigma one S, sigma anti bonding one S, sigma two S, sigma anti bonding two S. यहाँ क्या आएगा, sigma two p z, pi two p x, pi two p y, pi anti bonding two p x, pi anti bonding two p y, sigma anti bonding two p z. Clear? आ जाओ जी, बॉन्ड ऑर्डर क्या आएगा जल्दी बताओ सभी बच्चे। दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दस माइनस क्या, दो, दो चार, दो छह बट्टा दो, कितना आया, चार बट्टे दो, कितना आया, दो, यानी कि कार्बन भी सी टू अवस्था में उपस्थित है। अच्छा, कार्बन ही तो है, ओ ओ अपन ने ऑक्स-, अच्छा ऑक्सीजन है, ठीक है, यानी कि क्या हो गया, सी टू भी तो पॉसिबल है। आगे बात समझ में? ओके जी, ओके, यानी ओके, क्लियर, बात समझ में आ गई। तो बॉन्ड ऑर्डर क्लियर हो गया। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखेंगे आप? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे क्या, one s sigma one s sigma anti bonding one s sigma two s sigma anti bonding two s, उसके बाद sigma two p z pi pi two p y x बराबर pi two p y, pi anti bonding two p x, pi anti bonding two p y और sigma anti bonding two p z. Clear? तो इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हैं। बात क्लियर हो गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम। ओके जी, ओके, बात क्लियर है। चलो जी आगे। अब आता है अगला टॉपिक, हाइड्रोजन बंध। हाइड्रोजन बंध क्या होता है? कुछ नहीं, जब कोई भी हाइड्रोजन परमाणु दो अधिक विद्युत ऋणी तत्वों के मध्य आ जाता है तो एक के साथ सहसंयोजक और एक के साथ स्थिर वैद्युत आकर्षण बल से जुड़ जाता है। तो इस प्रकार जुड़े हुए स्थिर वैद्युत आकर्षण बल को ही क्या कहते हैं, हाइड्रोजन बंध कहते हैं। परिभाषा पर नजर, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन जैसे अत्यधिक विद्युत ऋणात्मक सहसंयोजक बंधन बनाने के लिए हाइड्रोजन से जुड़े होते हैं। तो सहसंयोजक बंध के इलेक्ट्रॉन अधिक विद्युत ऋणात्मक परमाणु की ओर स्थानांतरित हो जाते हैं। इस प्रकार हाइड्रोजन परमाणु पर आंशिक धनात्मक आवेश विकसित होता है, जो अन्य विद्युत ऋणात्मक परमाणुओं के साथ एक बंध बनाता है, जिसे हाइड्रोजन बंध कहते हैं। बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत है ही नहीं, बात क्लियर भी है, राइट। चलें जी आगे। ओके, अब आता है हाइड्रोजन बंध के प्रकार। कितने प्रकार के होते हैं? दो। पहला कौन सा है? पहला है अंतर आणविक हाइड्रोजन बंध, राइट। ये दो समान या असमान अणुओं के बीच बनता है, जैसे हाइड्रोजन एच एफ के साथ, एच एफ के साथ, एच टू ओ के साथ, ये आपस में बंध बना रहे हैं। एन एच थ्री के साथ, एन एच थ्री के साथ और वाटर के साथ, एल्कोहल, एल्कोहल और पानी के साथ, राइट। आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है H X, H X, H X, आपस में मॉलिक्यूल भिन्न भिन्न है, वो आपस में मॉलिक्यूल क्या कर रहे हैं, बंध बना रहे हैं। नहीं, एक अणु में नहीं है, अलग अलग जो अणु है वो परस्पर जुड़ रहे हैं। एक के साथ तो क्या कर रहा है, सहसंयोजक बंध, और इसके साथ स्थिर वैद्युत आकर्षण बल, तो उसे ही अपन कौन सा बंध कहते हैं, अंतराणविक हाइड्रोजन बंध। यानी अलग अलग परमाणुओं में बनने वाला, अलग अलग अणुओं में बनने वाला बंध क्या कहलाता है, अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध कहलाता है। बस शर्त है कि उसमें हाइड्रोजन परमाणु होना चाहिए। क्लियर। सेकंड चलते हैं, अगला है इंट्रामोलिक्यूलर हाइड्रोजन बंध, यानी एक ही मॉलिक्यूल में जो होता है। सामने स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा है कि अपने पास में बेंजीन रिंग के साथ में जब NO2 और OH है, एक ही रिंग पर लगा हुआ है, तो इनके मध्य बनने वाले इस बंध को क्या कहते हैं, अंतः अणुक हाइड्रोजन बंध। यानी जब हाइड्रोजन बंध एक ही अणु में परमाणुओं के मध्य बनता है तो अंतः अणुक कहलाता है। वहीं भिन्न भिन्न बनता है, भिन्न भिन्न परमाणु, भिन्न भिन्न अणुओं के परमाणुओं के मध्य बन रहा है तो उसे अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध कहते हैं। क्लियर, बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम, फटाफट। चलते हैं आगे। हाइड्रोजन बंध के अनुप्रयोग, यहां से क्वेश्चन कंफर्म आता है टू मार्क्स का, ठीक है, जरा ध्यान से पढ़ना। पहला, अवस्था। हाइड्रोजन बंध किसी यौगिक की अवस्था को प्रभावित कर सकता है, जैसे H2O कमरे के ताप पर तरल है, जबकि H2S क्या है, गैस है। यह H2O अणुओं के बीच में अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध की उपस्थिति के कारण होता है। H2S अणुओं में मौजूद नहीं होता है। H2O जो मॉलिक्यूल है उसके अंदर अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध है, जबकि H2S में ऐसा नहीं है। इसीलिए इनके बीच में क्या होता है, कण अधिक दूर होता है, तो ये गैसीय अवस्था में पाया जाता है। ये क्वेश्चन पक्का आता है कि H2O और H2S एक द्रव और एक गैस क्यों है, क्योंकि उसमें अंतराणुक हाइड्रोजन बंध नहीं पाया जाता। क्लियर? सेकंड, घुलनशीलता। केवल वे सहसंयोजक अणु पानी में घुलनशील होते हैं जिन्हें पानी के अणुओं के साथ अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध बनाते हैं, यानी जो जल के अणुओं के साथ जुड़ते हैं वही क्या करते हैं, अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध बनाएंगे, और जो घुलेंगे ही नहीं तो वो बंध कैसे बनाएंगे। तो समान बंध होना भी जरूरी है, समान समान में घुलता है। क्लियर? चलते हैं आगे। अब आता है दूसरा पॉइंट, क्वथनांक। क्वथनांक का मतलब क्या होता है, अगर हाइड्रोजन बंध है उसमें भी अंतरा आणविक है अंतः अणुक है तो उनमें क्वथनांक बदल जाते हैं। जैसे अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध यौगिक में क्वथनांक बढ़ता है, जैसे कि NH3 का क्वथनांक PH3 से अधिक है। क्यों? NH3 का क्वथनांक PH3 से अधिक है क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि NH3 में अंतर अणुक हाइड्रोजन बंध पाया जाता है, लेकिन PH3 में नहीं, राइट? क्योंकि आकार छोटा है नाइट्रोजन का, इसलिए ये हाइड्रोजन के साथ अंतर अणुक बंध बना लेता है, जबकि PH3 में ऐसा नहीं होता है। क्लियर? चलो आगे। बर्फ का घनत्व पानी से कम क्यों होता है? It's a very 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 important, यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा बच्चों पक्का। बर्फ के अणुओं में क्या होता है, पिंजरे जैसी संरचना होती है और उनको पिंजरे संरचना वो जन्म देते हैं। प्रत्येक एच ओ एच अणु टेट्राहेड्रल रूप में चार अन्य अणुओं के साथ जुड़ करके एक जालक जैसी संरचना बना देते हैं और कुछ रिक्त स्थान फिर भी शेष रह जाते हैं और बर्फ का घनत्व क्या हो जाता है, कम हो जाता है। क्योंकि बर्फ का घनत्व कम क्यों होता है? क्योंकि जल के अणु परस्पर परस्पर निकट आ जाते हैं अंतः अणुक अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध बनाने के लिए। वहीं जल के अणुओं में ऐसी कंडीशन नहीं होती है, वहां पर कौन सा होता है, अंतराणविक हाइड्रोजन बंध पाया नहीं जाता है। तो इस प्रकार कहा गया कि अंतरा अणुक हाइड्रोजन बंध की वजह से इनमें क्या हो जाता है, इन अणुओं के मध्य क्या हो जाती है, एक पिंजरे जैसी संरचना बन जाती है और परस्पर परस्पर निकट आ जाते हैं और घनत्व कम हो जाता है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट लिख दीजिए यस मैम जल्दी से। तो clear, okay done. Last topic ये रहा, धात्विक बंध। धातु के मध्य, धातु के अणुओं के मध्य पाया जाने वाला बंध धात्विक बंध कहलाता है। वह बल जो किसी धातु परमाणु को उसके प्रभावित क्षेत्र से बांधता है उसे धात्विक बंध कहते हैं। यह मॉडल धातुओं के निम्नलिखित गुणों को आसानी से समझा सकता है। जैसे उच्च विद्युत चालकता धात्विक बंध के कारण ही होती है। उच्च तापीय चालकता, चमकदार धात्विक चमक, धातुओं में चमक होती है ना, हम सब जानते हैं। बढ़ने की योग्यता यानी कि फैलने की तन्यता की क्षमता पाई जाती है। लचीलापन हो सकता है, मोड़ सकते हैं, तन्यता हो सकती है और लोच भी हो सकती है। बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया, ओके डन। तो चलते हैं जी, आज जो भी आपको पढ़ाया है इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ से क्वेश्चन कंफर्म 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 आएगा, तो अच्छे से पढ़ो, ध्यान से पढ़ो, लेकिन पढ़ाई में कोई कोताही नहीं बेटा, क्योंकि आपके एग्जाम आ रहे हैं। हम जितनी मेहनत कर रहे हैं उससे दुगुनी मेहनत आपको करनी है। तो क्या करना है, पढ़ रहे हैं, पढ़ना है और अच्छे से मन लगाकर कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। ओके चलो जी, पढ़ते रहो, खुश रहो, मस्त रहो। Bye, take care, thank you.